हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है छठी से बारहवीं कक्षा के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर के बाद आपसे कह दिया जाए कि भाई इसका सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको मिलने वाला है बेस्ट क्वालिटी कंटेंट, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। चलो भाई, इसी बात के साथ हम करते हैं आज के लेक्चर को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं दो चरों वाले रैखिक समीकरण के युग्म के विलोपन विधि। विलोपन विधि के आधार पर हम इसके उदाहरण भी करेंगे और प्रश्नावली भी करेंगे, दोनों चीज़ें करेंगे। तो अभी तक इससे पहले हम इसके अंदर इसके ग्राफिकल मेथड जो आलेख आलेख वाली विधि थी वो हमने कर लिया था, ठीक है। और साथ में हमने प्रतिस्थापन विधि को भी कंप्लीट कर लिया था। और इससे पहले के जितने भी प्रश्नावली थी तीन पॉइंट एक, तीन पॉइंट दो, तीन पॉइंट तीन, इसके सारे क्वेश्चन तथा उदाहरण और इसके जितने भी कंसेप्ट थे सबको क्लियर किया था, ठीक है। अगर किसी ने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो जरूर देख ले, आगे आपको बहुत काम आने वाली है। ओके, चलो भाई आज हम स्टार्ट करने वाले हैं विलोपन विधि। चलो भाई देखते हैं भाई विलोपन विधि क्या है। तो सबसे पहले विलोपन विधि में हमें जानना होगा कि विलोपन विधि होती क्या है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई, विलोपन विधि तो पता होनी चाहिए, ठीक है। तो भाई पहले देखते हैं विलोपन विधि क्या है। तो विलोपन विधि के बारे में कहें तो हम सर्वप्रथम एक चर को विलुप्त करके, देखो क्या होता है, जो हमारे पास समीकरण होती है वो दो होती है, x प्लस में दो वाई बराबर में चार है, और यहाँ पर लिख दिया मैंने दो एक्स प्लस में चार वाई माइनस चार वाई बराबर में छः, इस तरह से दो समीकरण है, ठीक है। अब इसमें क्या कर रहा है, हम सर्वप्रथम एक चर को विलुप्त कर देते हैं। ये जो दो समीकरण है ना जो हमें हल करना है, क्योंकि विलोपन विधि क्या है तो हमें पता है दो समीकरण को हल निकालने की विधि है, ये चीज़ है। इसमें x और y निकालने का विधि है। अब इस विधि में करेंगे क्या, तो करेंगे ये, हम सर्वप्रथम एक चर को विलुप्त करेंगे। विलुप्त मतलब गायब कर देंगे, ठीक है, यानी एक x को गायब कर दो या फिर y को गायब कर दो, किसी एक को गायब करना है, ठीक है। गायब करने के बाद क्या होगा, एक चर में रैखिक समीकरण प्राप्त करते हैं। मतलब क्या, एक अगर x गायब हो गया तो y में ही बचेगा, मतलब एक चर में एक रैखिक समीकरण मिलेगी, ठीक है। या फिर y गायब हो गया तो x में मिलेगा, ठीक है। तो भाई फाइनली क्या, एक चर में ही रैखिक समीकरण मिलेगी। तो वही यहाँ पर दिख रहा है कि भाई एक चर में रैखिक समीकरण प्राप्त करते हैं, यह विधि विलोपन विधि कहलाती है। इस विधि को विलोपन विधि कहते हैं, ठीक है। ये तो इसका डिफाइन हो गया, इसका इसकी परिभाषा होगी। अब इसके अनुसार एक क्वेश्चन देख लेते हैं भाई, एक ट्राई कर लेते हैं तो समझ में आएगा सही से कि भाई एक्चुअली है क्या। ओके, चलो भाई अब इसमें क्या करना है, कैसे, इसमें किसी x को गायब करो या फिर y को गायब किया। अब ये भाई जादू थोड़ी है जो यूं करा गायब हो गया, ऐसे नहीं करना। इसमें क्या चीज़ है, क्या करना पड़ेगा, x को बराबर कर दो या फिर y को बराबर कर दो। ओके, अगर आप x को बराबर करते हो या y को बराबर करते हो तब जाके कोई गायब होगा, और कैसे होगा वो देखते हैं। अब देखो मैं जानना चाहूँ अगर मुझे x को बराबर करना है तो क्या करें भाई, ये तो एक x है, ये दो x है, बराबर कैसे होगा? तो बराबर ऐसे होगा कि पहले वाले समीकरण को अगर मैं दो से गुना कर दूं तो बराबर हो जाएगा, यही होगा। तो हम क्या करेंगे, पहले वाले समीकरण को दो से गुना करेंगे और दूसरे वाले समीकरण को एक से ही रहने देंगे, जो है वही रहेगा, क्योंकि ये तो दो एक्स है, दो है ही। मुझे अगर यहाँ दो एक्स मिल जाए तो ये बराबर हो जाएगा। तो देखो क्या किया, दो से गुना किया और दो से गुना करते ही मैं फाइनली यहाँ लिख देता हूँ। देखो दो से गुना करने के बाद बाद ये बचा है दो एक्स प्लस दो वाई बराबर में आठ बचा है, और नीचे कितना है, सॉरी दो से जब गुना करेंगे ना, दो से गुना करेंगे तो ये पूरा गुना होगा, पूरा, यानी ये भी गुना हो रहा है, ये भी गुना हो रहा है, ये भी गुना हो रहा है, यानी दो को एक्स से किया दो एक्स और दो को दो वाई से किया तो चार वाई आएगा, ठीक है। तो ये आएगा चार वाई, और दो को जब चार से गुना किया तो कितना आया, आठ आ गया। ये आ गया हमारे पास समीकरण। उसके बाद जो नीचे एक से हमने गुना किया तो एक से गुना करने वाला एज इट इज रह गया, दो एक्स माइनस चार वाई बराबर में छः आ गया। इसी आगे अब हमें क्या करना है, या फिर x को गायब करो या फिर y को गायब करो, ठीक है। अभी तो सबसे फर्स्ट स्टेप क्या है, फर्स्ट स्टेप है x को बराबर करो या y को बराबर करो, जिसको भी गायब करना है उसको बराबर करो, ठीक है। तो हमने क्या किया, दो से गुना करके x को बराबर कर दिया, ठीक है। चलो भाई अब गायब करने वाली विधि है। गायब करने वाली विधि क्या है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ देख पा रहे हैं ये समीकरण एक है और ये समीकरण दो है, ठीक है, समीकरण एक है, समीकरण दो है, ये चीज़ आ गई। अब क्या करेंगे भाई, गायब करने के लिए मैं इसको मिटा देता हूँ क्योंकि फाइनली अब हमारे पास ये आ गया है, ठीक है। इसके बाद हम करेंगे भाई पहले समीकरण में से दूसरे समीकरण को अगर मैं घटा दूं, यानी फर्स्ट समीकरण में से दूसरे समीकरण को मैं घटा दूं तब क्या होगा। तो घटाने वाली बात की बात करूं तो यहाँ दोबारा से लिखता हूं दो एक्स प्लस में चार वाई बराबर में आठ और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर में छः। अब इसमें कहा गया है भाई, क्या किया गया है, पहले समीकरण में से दूसरे समीकरण को घटाया गया है। घटाने का मतलब क्या है, x में से x वाला घटेगा और इसमें से ये घटेगा। तो ये बताओ दो एक्स में से दो एक्स को घटाओगे तो क्या आएगा, तो बोलोगे कुछ नहीं आएगा, जीरो आ जाएगा। यानी हम इसको कह सकते हैं भाई ये तो कट गया, कट गया। अब मैं कहूँ चार वाई में से, ये तो जीरो आ गया, चार वाई में से माइनस क्या है, माइनस चार वाई, तो क्या आएगा, तो बोलोगे सर ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये आठ वाई हो जाएगा, यही होगा। यानी हम देख पा रहे हैं जो नीचे वाला था वो प्लस हो जाएगा, नीचे वाला प्लस हो जाएगा। इसलिए नीचे जो नेगेटिव साइन है, जो माइनस साइन है, उसको आप यहाँ पे करोगे ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर भी हुआ क्या था, दो एक्स में से दो एक्स घटा था, देखो माइनस हुआ था तो ये भी प्लस था तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये प्लस है तो ये भी माइनस जाएगा। तो यहाँ नीचे साइन क्यों चेंज होता है ये समझना, ठीक है। ये रट नहीं लेना कि भाई साइन चेंज होता है, बात करता है माइनस का प्लस, प्लस का माइनस, ठीक है, क्यों होता है ये भी पता होना चाहिए। तो ये चीज़ है कि ऊपर से नीचे वाले को घटा रहे हैं, तो जब दो एक्स में से दो एक्स को घटाओगे तो प्लस वाला तो माइनस ही होगा ना, ठीक है। अब चार वाई में से इसको घटाओगे तो देखो मैंने घटाया है, ठीक है, तो ये माइनस वाई को माइनस चार वाई को घटाना तो माइनस माइनस तो प्लस ही होगा, तो हमने इसको प्लस लिखा कि अब ये दोनों प्लस हो जाएंगे, ठीक है। ये प्लस छः था, कुछ नहीं साइन मतलब प्लस होगा, तो इसको नीचे लिखा माइनस, यानी आठ में से छः को घटाएंगे। अब देखो क्या हो रहा है, तो चार वाई और चार वाई मिलकर क्या हो रहा है, ये हो गया आठ वाई, ठीक है। और यहाँ आठ में से छः गया कितना बचा, तो दो बचा, और हम देख पा रहे हैं वाई का मान आ गया दो बटे में आठ, यानी एक बटे में चार।
यह आ गया, y का मान आ गया। इस y के मान को किसी भी समीकरण में रख दो, इसमें रख दो, इसमें रख दो, किसी में भी रख दो और x का मान भी निकाल लो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हमने एक एक चर को विलुप्त कर दिया, गायब कर दिया। और वो गायब कैसे हुआ है, तो गायब ये हुआ है कि हमने पहले उसको बराबर किया और फिर घटा दिया, गायब हो गया, ठीक है। एक तो ये तरीका है कि हम पहले समीकरण में से दूसरे समीकरण को घटाते हैं, उससे ये निकल गया, ओके। यहाँ से y निकला है और y को कहीं भी रखोगे तो x भी निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, वो आप खुद करना, इजी हो जाएगा। अब दूसरी बात यह है, क्या यही एक मेथड है, क्या माइनस ही करना पड़ेगा, क्या प्लस नहीं कर सकते हैं? तो भाई प्लस भी कर सकते हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं बताता हूँ प्लस वाला कैसे होता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो इसको। हम्म यहाँ की बात करते हैं तो यहाँ पे अगर मैं इनको समीकरण को प्लस करता हूँ तो प्लस वाली कंडीशन में क्या होगा, क्या ये दो और दो कटेगा क्या? तो नहीं, दो और दो तो जुड़ जाएगा। तो मैंने यहाँ पर समीकरण लिखी है दो एक्स प्लस में चार वाई बराबर में आठ, दो एक्स माइनस में चार वाई बराबर में छः, ये चीज़ हमारे पास, ठीक है। अब इसने कहा है पहले समीकरण में दूसरे समीकरण को जोड़ा गया है। जोड़ने का मतलब क्या है, मतलब ये है कि अब नीचे के साइन चेंज नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि दो एक्स में दो एक्स जोड़ोगे तो ये तो चार एक्स ही आएगा, ठीक है ना। और इसकी बात करूं मैं तो चार वाई में जोड़ूंगा माइनस चार वाई को तो क्या होगा, प्लस माइनस माइनस ही होगा, माइनस ही होगा, प्लस तो नहीं हो रहा। तो अब देख रहे हैं भाई चार में से चार गया, क्या बचा, जीरो, ये कट गया, ये कट गया और बचा क्या इधर आठ छः चौदह बचा, ठीक है। अब यहाँ से x का मान कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है चौदह बटे में चार और इसको काट के हम ला सकते हैं सात बटे में दो, ये आ जाएगा। तो यहाँ हमने देख लिया भाई x का मान निकल गया। इस x के मान को अगर कहीं भी रखते हो तो देखो y का वही मान आएगा जो हमें अभी थोड़ी देर पहले हमने निकाला था, ठीक है, क्योंकि दोनों मेथड सही है, गलत कोई भी मेथड नहीं है, दोनों मेथड सही है। आप माइनस भी कर सकते हो, प्लस भी कर सकते हो, बस ये देखना है कि कोई एक चर कटना जरूरी है, कटेगा तभी तो दूसरे वाले का आंसर निकलेगा। ओके, चलो भाई इस x को उठा के मैं रख देता हूँ, समीकरण एक में रख देता हूँ। तो समीकरण एक क्या है, दो एक्स है, x की जगह सात बटे दो रखा, प्लस में चार वाई है, बराबर में आठ है, ये रखा ना, x की जगह सात बटे दो रख दिया है। ओके, यहाँ से दो से दो कट गया, ये सात है, सात उधर जाके माइनस होगा तो एक बच जाएगा, तो यहाँ बचा एक और y का मान कितना आ गया, एक बटे चार आ गया। क्या यही आंसर था पिछली बार भी? तो भाई बिल्कुल यही आंसर था। यानी हम प्लस करके, यानी समीकरण को जोड़ के चाहे घटा के, दोनों तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मोस्टली बच्चों को पता होता है बस घटाना ही होता है, जोड़ नहीं सकते, ऐसा नहीं है, आप जोड़ भी सकते हो और जोड़ के भी कट सकता है, ठीक है। बस ये है जोड़ने में साइन अलग अलग होनी चाहिए और घटाने में साइन सेम होना चाहिए, तभी वो कटता है, ठीक है। चलो भाई ये आपका प्लस वाला हो गया, इसको भी नोट कर सकते हो। उसके बाद हम चलते हैं आगे और इसके क्वेश्चंस करते हैं, भाई क्वेश्चंस कैसे होंगे उसके। ओके चलो भाई ठीक है।
हाँ जी, तो अगला क्वेश्चन जो यहाँ लिखा हुआ है, क्या दो व्यक्तियों की आय का अनुपात नौ अनुपात सात है। देखो यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है, मतलब आपको स्टेटमेंट में दे रखा है, लिखित रूप में पूरा दे रखा है। अब इससे आपको समीकरण बनाना होगा, समीकरण बन जाए उसके बाद उसको हल करना होगा। डन, ठीक है भाई। इस क्वेश्चन में कहा गया है दो व्यक्तियों की आय जो है वो अनुपात में है नौ अनुपात सात में, मतलब पहला व्यक्ति नौ कमाता है तो दूसरा व्यक्ति सात कमाता है, ठीक है, ये चीज़ें। उनके खर्चे चार अनुपात तीन में है, यानी पहला बंदा अगर चार खर्चा करता है तो दूसरा वाला वाला तीन खर्चा करता है, ठीक है। यदि प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक क्या, यदि प्रत्येक व्यक्ति प्रति महीने दो हज़ार रुपये बचा लेता है, यानी जो प्रत्येक व्यक्ति है, हर व्यक्ति दोनों में, मतलब पहला व्यक्ति और दूसरा व्यक्ति दोनों जो हैं वो दो दो हज़ार रुपये बचा लेते हैं भाई, ठीक है भाई, अच्छी बात है। तो उनकी मासिक आय कितनी है, उनकी मंथली इनकम कितनी है, ये बताना है। अब बोलोगे सर ये तो बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन है, ठीक है भाई, मज़ेदार तो है, मतलब निकलना ऐसे नॉर्मली सोचा जाए तो भाई कैसे निकलेगा कैसे निकलेगा, लेकिन आपने अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस कर रखी है, आपने थोड़ी पढ़ाई कर रखी है, तो चीज़ें हो जानी आसान, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं भाई कैसे इसका हल होगा, कैसे इसका सॉल्यूशन होगा। तो यहाँ पर क्या है, पहले इसने कहा है कि उनकी आय जो है वो नौ अनुपात सात है। अनुपात का मतलब क्या करो, उसको एक्स मान लो, ठीक है। तो हम यहाँ मान लेते हैं हम्म, व्यक्ति, ये हमारी क्या है, ये आय है, तो हम लिख सकते हैं आय का अनुपात, ठीक है, ये हमारा क्या है, नौ अनुपात में सात है, ये चीज हो गया भाई, आय का अनुपात तो नौ अनुपात सात हो गया। इसको हम लिख सकते हैं क्या, पहला व्यक्ति, यानी पहले व्यक्ति की आय कितनी होगी, तो यहां पर जब भी अनुपात में दे तो उसको x मान लेना, ठीक है, यानी पहला व्यक्ति नौ वाला है तो इसका नौ एक्स हो जाएगा, ठीक है, और जो दूसरा व्यक्ति है, ठीक है, दूसरा व्यक्ति जो है इसकी आय जो हो जाएगी वो सात एक्स हो जाएगी, ये बात हो गया, ठीक है, चलो भाई ठीक है। उसके बाद इसने कहा है उनके खर्चे, खर्चे मतलब भाई लिख लेते हैं, पहले व्यक्ति के खर्चे, पहले व्यक्ति पहले व्यक्ति के खर्चे, ठीक है भाई, पहला व्यक्ति है उसके खर्चे कितने होंगे, तो खर्चा दे रखा है इसने चार अनुपात तीन में। अब देखो आय को हमने x मान लिया है तो खर्चे को y मानना पड़ेगा, ठीक है, तो हम खर्चा मान लेते हैं, क्या हो जाएगा y, तो y कितना है, चार अनुपात में कहा है तो मतलब चार वाई आएगा। और दूसरे की बात करें तो कितना होगा, दूसरे व्यक्ति के खर्चे जो हैं वो आ रहा है तीन वाई, ये आ गया, ठीक है। दूसरे व्यक्ति का खर्चा तीन वाई है। अब देखो इसने कहा है यदि प्रत्येक व्यक्ति प्रति महीने में दो हजार रुपये बचा लेता है। अब बचाना मतलब क्या है भाई, जितना खर्चा हुआ या फिर कहते हैं जितनी इनकम हुई उसमें से खर्चे को घटा दो तो वही बचत होती है। यही होता है ना बचत भाई, जितना आपने कमाया और कितना खर्च कर दिया उसको घटा दो, वही होता है बचत। तो वही कंडीशन यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो प्रश्न के अनुसार क्या होगा, तो हम लिखेंगे भाई पहला व्यक्ति जो है वो नौ एक्स कमाया था और उसने चार वाई खर्चा कर दिया था। नौ एक्स कमाया और चार वाई खर्चा कर दिया, घटाया, और अब उसके पास शेष कितने पैसे बचे हैं, तो बचे हैं उस पर दो हज़ार रुपये। तो दो हज़ार रुपये इसने बचा लिए, ठीक है। दूसरा व्यक्ति जो है सात एक्स कमाया है और तीन वाई खर्च कर दिया है, मतलब यहाँ पर आ गया सात एक्स कमाया और तीन वाई खर्चा कर दिया, और ये भी आ रहा है दो हज़ार रुपये, ठीक है, ये इतना आ रहा है, ओके। अब इसने बोला है तो उनकी मासिक आय ज्ञात कीजिए। मासिक आय क्या है, आय है अनुपात में, मतलब नौ एक्स निकालना है और सात एक्स निकालना है, यानी अगर हम एक्स का मान निकाल लेते हैं तो यहाँ पर रखते ही हमारे पास आय आ जाएगी, ठीक है। तो भाई इसको निकालना पड़ेगा। अब देखो मुद्दा क्या है, हमें क्या करना है, हमें करना है विलोपन विधि और हमें करना है इसको बराबर, ठीक है। अब मैं नौ में क्या गुना करूं कि सात आ जाए, या सात में क्या गुना करूं कि नौ आ जाए, या फिर दूसरे वाले को देख लेते हैं, चार में क्या गुना करूं कि तीन आ जाए और तीन में क्या गुना करूं कि चार आ जाए। बोले सर ये तो बड़ा डिफिकल्ट है, चार का पहाड़ा तो बन हो नहीं रहा। जब भी आपको ऐसा दिखे कि भाई नहीं बन रहा है, नहीं बन रहा है, तो आप उनको आपस में गुना कर दो। आपस में कैसे गुना करोगे, जैसे मान लो मुझे इसको बराबर करना है क्योंकि छोटी डिजिट है, उसको बराबर करना थोड़ा आसान हो जाएगा। तो इसको अगर मुझे बराबर करना है तो तीन नीचे है तो तीन से ऊपर गुना किया, चार ऊपर है तो चार से नीचे गुना किया, अपने आप हो जाएगा बराबर, ठीक है। जब भी आपको समझना है तो नीचे वाले से ऊपर गुना करो, ऊपर से नीचे गुना करो, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अब मैंने तीन से गुना किया तो कितना हो जाएगा, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा एक्स, चार तिया बारह वाई हो जाएगा, अब बराबर में तीन दूनी छः हज़ार हो जाएगा, ये आ गया। अब दूसरा ये कितना है, सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा एक्स, और चार तिया बारह वाई हो जाएगा, और ये आ रहा है चार दूनी आठ हज़ार, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, दोनों समीकरण को घटाएंगे। अब घटाने का मतलब क्या है, ऊपर में से नीचे को घटाएंगे। घटाने का मतलब यहाँ पर साइन बदलेगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, और प्लस है तो माइनस, यही होगा। यानी अब मुझे सत्ताईस में से अट्ठाईस को घटाना है, तो क्या करेंगे भाई, सत्ताईस में अट्ठाईस जाएगा, क्या बचेगा, तो माइनस एक्स बचेगा। भाई माइनस वाला बड़ा है तो माइनस बचेगा, ठीक है। अब माइ क्या है ये, इसमें क्या कर रहे हैं, माइनस बारह प्लस में बारह कितना होगा भाई, माइनस बारह प्लस में बारह कितना होगा, तो माइनस बारह प्लस बारह तो जीरो हो जाएगा। तो इसमें देख सकते हैं भाई ये गया कट और यहाँ आ गया जीरो, ठीक है। अब यहाँ छः में से आठ हज़ार गया तो ये आ रहा है माइनस में दो हज़ार, ये आ गया, डन, ठीक है। चलो भाई अब माइनस एक्स बराबर में माइनस दो हज़ार है तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, तो हम कहेंगे माइनस से माइनस कट जाएगा और बचेगा दो हज़ार, यानी एक्स का मान दो हज़ार है।
ठीक है, x का मान 2000 हो गया। इस x को उठा के कहीं भी किसी भी समीकरण में रख देंगे, इसमें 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 किसी में रख देंगे, तो जो छोटा देखे उसमें रख दो। ये इसको उठा के हम इसमें रखते हैं। ये हमारी पहली समीकरण थी और ये हमारी दूसरी समीकरण थी। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, x का मान उठा के समीकरण दो में रखते हैं। तो x का मान रखते हैं दो में, हम्म x का मान समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर भाई कितना होगा, तो हम देख पा रहे हैं भाई x का मान आया था 2000 और समीकरण दो क्या था, सात एक्स माइनस में तीन वाई, तो सात एक्स की जगह दो हज़ार है माइनस तीन वाई बराबर में दो हज़ार है, ये आ गया। ठीक है, डन। इस तीन वाई माइनस को उठा के इस साइड लेके आएंगे तो ये हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा तीन वाई प्लस का, ये दो हज़ार को इधर लाएंगे तो सात दूनी चौदह हज़ार है माइनस में दो हज़ार है। ठीक है, चौदह हज़ार में हज़ार में से दो हज़ार गया तो बचा कितना, छः हज़ार बचा है। ठीक है, तो यहाँ पर आ गया ये छः हज़ार, छः हज़ार बचेगा, चौदह हज़ार में से दो हज़ार गया बारह हज़ार बचा। ठीक है, तो यहाँ से हमने माइनस माइनस किया तो ये बारह हज़ार बच गया। चलो भाई ठीक है, बराबर में तीन वाई ये आ गया। अब तीन से हम इसको भाग कर देंगे तो कितने पे कट रहा है, तीन चौक बारह कट रहा है, तो हम इसमें कर सकते हैं y का मान कितना आ गया, इसको काटा चार हज़ार आ गया, यानी हम कह सकते हैं y का मान आ गया चार हज़ार। ठीक है, हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था भाई आय, आय निकालनी थी। तो हम क्या करेंगे, पहले व्यक्ति की आय कितनी होगी, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ मैं, पहले व्यक्ति की आय कितना है, नौ एक्स है, नौ एक्स है, तो हम इसको लिख सकते हैं नौ गुने में एक्स, एक्स कितना आया था, तो एक्स आया है दो हज़ार, यानी प्रथम व्यक्ति की जो आय है वो अट्ठारह हज़ार रुपये है, याद रखना। ठीक है, पहला व्यक्ति है जो उसकी आय कितनी होगी, अट्ठारह हज़ार रुपये की। उसी अनुसार दूसरे की बात करें तो दूसरे व्यक्ति की आय जो होगी, इसको यार देख लेना कैसे क्या होगा, छोटी बड़ी मैनेज कर लेना। पहले दूसरे व्यक्ति की की आय, ठीक है, ये आ रहा है सात एक्स, और सात एक्स की बात करें तो सात गुने में एक्स कितना है, एक्स है दो हज़ार, यानी हम कह सकते हैं भाई दूसरे व्यक्ति की आय कितनी आ गई, ये आ गई है चौदह हज़ार रुपये। ठीक है, दूसरे व्यक्ति की आय कितनी आ गई, चौदह हज़ार रुपये आ गई है। ओके, तो हमने यहाँ पर दोनों व्यक्ति की आय निकाल ली है और कैसे निकाली ये समझ में आ गया होगा आपको। ठीक है, तो चलो मैं दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूँ क्या चीज़ है। जैसे ही इसने कहा था पहले इसका आय का अनुपात नौ अनुपात सात है, तो हम उसको मानेंगे नौ एक्स के साथ मान लेंगे, खर्चे को मानेंगे वाई, तो वाई के साथ हमने मान लिया। ठीक है, हमें पता है आय में से खर्चा घटाएंगे तभी बचत निकलेगी, और बचत थी दो हज़ार, तो आय में से खर्चा घटाया बचत दो हज़ार, आय में से खर्चा घटाया बचत दो हज़ार। अब हमें क्या करना था, किसी एक को बराबर करना था, कोई सी एक चर है उसको बराबर करना था, तो हमने क्या किया, वाई को बराबर किया है। कैसे, तो तीन से ऊपर गुना किया, चार से नीचे गुना किया, और अब देखा तो ये बराबर हो गया। ठीक है, अब बराबर हो गया तो अब क्या करेंगे, पहले समीकरण में से दूसरे समीकरण को हमने माइनस किया है, माइनस करते ये आ गया माइनस एक्स, ये कट गया और ये बच गया माइनस दो हज़ार, और यहाँ से हमने एक्स का मान दो हज़ार निकाल लिया। और उस एक्स को उठा के जब यहाँ हमने रखा है, समीकरण दो में रखा है, तो हमारा वाई भी निकल गया। ठीक है, वैसे वाई की ज़रूरत थी नहीं यहाँ पे, क्योंकि इसने इसने जस्ट पूछा है कि भाई आय पूछा है, अगर व्यक्ति के खर्चे पूछता तो वाई निकालने की जरूरत थी, तो वाई नहीं भी निकालोगे तो भी चल जाएगा। ठीक है, वाई नहीं भी निकालोगे तो भी चल जाएगा। इसने सिर्फ खर्चा बोला था, यानी हमने एक्स निकाला। अब इस एक्स को उठा के इसमें रखना है। पहले व्यक्ति का आय नौ दूनी अट्ठारह हज़ार, दूसरे व्यक्ति का आय सात दूनी चौदह हज़ार, खत्म आंसर। ठीक है, चलो भाई इसको नोट कर लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें लिखा है विलोपन विधि का प्रयोग करके निम्न रैखिक समीकरण युग्म के सभी संभव हल ज्ञात कीजिए। मतलब इसमें भी हमें क्या करना है, विलोपन विधि निकालना है, लगाना है। तो अब देख लेते हैं भाई क्या चीज़ें। यहाँ हमें दिख पा रहा है दो एक्स प्लस में तीन वाई बराबर में आठ और चार एक्स प्लस में छः वाई बराबर में सात। क्या बराबर करें इसमें, इसमें हम क्या बराबर कर सकते हैं, तो हम देख सकते हैं भाई अगर मैं इसको दो से गुना कर दूँ, दो को दो से गुना कर दूँ तो कितना होगा, चार एक्स हो जाएगा और ये बराबर हो जाएगा। ठीक है, बराबर हो जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको हमने दो से गुना कर दिया और इसको गुना एक से ही करा, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, जैसे ही हमने दो से गुना किया तो क्या बचा, दो एक्स, दो से गुना करते ही आ जाएगा चार एक्स प्लस में छः वाई बराबर में सोलह आ जाएगा। ठीक है, और ये कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है चार एक्स प्लस में छः वाई बराबर में सात आ रहा है, यही आ रहा है। ठीक है, अब देखो इन दोनों समीकरण को जब मैंने घटाया तो चार एक्स में से चार एक्स कट गया, माइनस होगा तो कट जाएगा, लेकिन तो ये भी कट रहा है यहाँ तो, ठीक है, छः वाई में से छः वाई भी कट रहा है, तो हमने इसको भी काट दिया, बचा क्या, कुछ नहीं, जीरो। इधर सोलह में से सात गया, कितना बचा, तो ये बच गया नौ। क्या ये दोनों बराबर होते हैं, क्या ये दोनों बराबर होते हैं, नहीं होते बराबर, यानी ये नहीं होगा, कैंसिल हो गया, नहीं है बराबर। नहीं बराबर का मतलब क्या है कि x और y के किसी भी मान पर ये समीकरण में कोई हल नहीं आएगा, ठीक है, कोई हल नहीं आएगा। यहीं से हमारा ज्ञात हो रहा है, तो हम इसमें लिख देंगे इसका, इस समीकरण के कोई हल नहीं है, ठीक है, इस समीकरण का कोई भी हल नहीं है। ओके, चलो भाई यहाँ पे आ गया कोई भी हल नहीं। एक और तरीका जो हमने जस्ट ये तो क्वेश्चन खत्म हो गया यहाँ पे, बट एक तरीका जो था हमें पहले पहले भी हमें पता था भाई, कोई हल कब नहीं होता था, जब दो रेखाएं समांतर होती थी। और समांतर क्या होता था, ए वन बटे ए टू बराबर में बी वन बटे बी टू और बराबर नहीं होगा बराबर सी वन बटे सी टू है, यही होगा। तो क्या ये ऐसा ही था, तो हम देख पा रहे हैं, देखो दो बटे में चार, तीन बटे में छः और आठ बटे में सात, यही है, तीनों को लिखे तो ऐसे ही होगा, ठीक है। अब यहाँ कट रहा है, देखो दो दूनी चार कट गया, तीन दूनी छः कट गया, और ये नहीं कट रहा, मतलब ये नहीं बराबर, पहले दो बराबर और तीसरा बराबर नहीं है, तो ये हो गया समांतर। और समांतर रेखाओं का हल होता है क्या, वो कहीं कट ही नहीं करता, तो हल कहाँ से होगा, तो तभी हमारा यहाँ पर आंसर ऐसा आ गया है, ठीक है, जीरो नौ के बराबर नहीं है, तभी यहाँ पर आया है कि ये हल नहीं निकल रहा है इसका। ओके, तो इतना ही है आपका, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो लिखा है दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग। अब दो अंकों वाली संख्या कैसी होती है, तो मैं बताऊं, दो अंकों वाली संख्या जैसे पच्चीस होती है, दो अंकों वाली संख्या है, ठीक है, सैंतीस है, दो अंक वाली संख्या है, ऐसी होता है, दस से लेकर निन्यानवे तक साढ़े दो अंक वाली संख्या होती है। इसको हम एक्स और वाई में कैसे लिखें, तो आपको बता दूं, अगर मान लो ये एक्स है और ये वाई है, तो इसको कैसे लिखेंगे, दो अंक वाली संख्या कैसे लिखेंगे, एक्स वाई लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, तो एक्स वाई का मतलब क्या होता है, एक्स वाई का मतलब होता है एक्स और वाई आपस में गुना हो रहा है। ऐसे अगर आप लिखोगे कभी तो आपको ये दिखेगा कि एक्स और वाई आपस में गुना हो रहे हैं, डन, ठीक है भाई। लेकिन क्या ये गुना में होते हैं, अगर गुना में होगा तो पाँच दूनी दस हो जाएगा, लेकिन ये तो पच्चीस है, तो कैसे लिखें, तो कैसे लिखें, तो इसको लिखना होता है हमारे पास, तो ये होता है इकाई, ये होता है दहाई, यही होता है। तो हम इसको लिखते हैं दस एक्स प्लस में वाई, ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। अब इस कंडीशन में अगर x दो है तो क्या होगा, दस गुने में दो प्लस में पाँच, आ रहा है पच्चीस, तो भाई बिल्कुल आ रहा है। यहाँ की बात करें तो अगर तीन रखते हो तो दस गुने में तीन प्लस में सात, ये हो जाएगा सैंतीस, आ रहा है। यानी जो दो अंक वाली संख्या होती है वो इस फॉर्म में होती है, याद रखना, याद रखना, माइंड में सेट रखना बिल्कुल, दो अंकों वाली संख्या दस एक्स प्लस में वाई होती है। ओके, चलो भाई ठीक है, इसको लेके हम यहाँ क्वेश्चन करेंगे। अब इसने इसमें कहा हुआ है, क्या क्या रखा है, दो अंकों की एक संख्या, यानी कि हमने क्या लिखा वो दस एक्स प्लस में वाई, ये दो अंकों की संख्या है, ठीक है। दो अंकों की संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर, यानी पहले 25 था, अब क्या हो गया, उल्टा कर दोगे तो बावन हो जाएगा ना, तो यानी क्या हो रहा है, इकाई अंक दहाई हो गया, दहाई अंक इकाई हो गया, यानी इसको अगर उल्टा जाए तो क्या होगा, दस वाई प्लस में एक्स आ जाएगा, यही होगा उल्टा हो गया, ठीक है। चलो भाई, तो इसने कहा है दो अंकों की संख्या एवं अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग, मतलब ये संख्या और ये संख्या, इनका योग कितना है, छियासठ है, इनका योग छियासठ हो गया। ओके, अब इसको मैं जोड़ता हूं तो क्या होगा, तो दस एक्स प्लस में एक्स कितना होता है, तो ग्यारह एक्स होगा, ठीक है भाई, ग्यारह एक्स हो गया। वाई प्लस में दस वाई, ग्यारह वाई हो जाएगा, अब बराबर में छियासठ है। ग्यारह हमने यहाँ से कॉमन ले लिया तो ये आ गया एक्स प्लस में वाई बराबर में छियासठ आ गया, और यहाँ से देखते हैं ग्यारह नीचे आ जाएगा, तो हम लिख सकते हैं एक्स प्लस में वाई बराबर में छियासठ बटे में ग्यारह, और ग्यारह छिक छियासठ आ जाएगा, यानी हम कह सकते हैं एक्स प्लस वाई बराबर में छः आ गया, ठीक है, एक्स प्लस वाई बराबर में छः आ गया, डन। चलो भाई ठीक है, ये हमारी पहली समीकरण बन गई। अब उसके बाद ये क्या कह रहा है, यदि संख्या के अंकों का अंतर, संख्या के अंकों का अंतर समझो, जैसे कि मैंने ये 25 लिखा था, ये x था और ये y था, तो ये एक अंक है, ये दूसरा अंक है, ठीक है, ये पहला अंक x है, दूसरा अंक y है, ठीक है। तो इसने कहा है अंकों का जो अंतर है वो कितना है, दो है। जैसे कि मान लो मैं ये लिखता है यहाँ पर 35 लिखा रहता है, तो इस पर पहला एक अंक तीन है, एक अंक पाँच है, पाँच और तीन का अंतर कितना है, तो दो का आ रहा है, ठीक है। ऐसे ही कोई भी संख्या है जिसमें दोनों अंकों का अंतर क्या है, दो है, तो यानी हम कह सकते हैं यहाँ पर समीकरण में क्या होगा कि भाई x माइनस वाई, यानी दोनों अंकों का अंतर जो है, अंतर कैसे निकालते हैं, घटा करके अंतर निकालते हैं, ठीक है। तो x माइनस वाई कितना आ रहा है, तो दो आ रहा है, ठीक है। ये दूसरी समीकरण होगी। ओके, तो संख्या ज्ञात कीजिए कि ऐसी संख्या कितनी है, मतलब वो संख्या ज्ञात करनी है भाई, ठीक है। तो संख्या ज्ञात करने के लिए हमारे पास दो समीकरण आ चुके हैं, ठीक है। उसमें से भी हमारे पास x बराबर है या फिर y भी बराबर है, अगर जोड़ेंगे तो y कटेगा और घटाएंगे तो x कटेगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, समीकरण एक में से दो को जोड़ दिया मैंने, एक और दो को जोड़ा है, ठीक है। जोड़ोगे तो क्या होगा, तो यहाँ हम देख रहे हैं x प्लस में y बराबर में छः और x माइनस में y बराबर में छः। इसको अगर जोड़ोगे तो साइन चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती, y से y कट जाएगा क्योंकि y और माइनस y आपस में जोड़ेगा तो कट जाएगा, ठीक है। तो ये कट गया, ये बचा दो एक्स और ये बचा बारह, ठीक है, बारह, ये छः नहीं था, दो था ये, यहाँ पर ये हमारा दो है, वही दो वहाँ जाएगा, ठीक है। चलो भाई, छः में से दो गया, कितना बचा, तो चार आ गया, ठीक है। x का मान कितना आ गया, तो यहाँ से आ गया दो, x का मान दो आ गया, ठीक है। अब इस x के मान को उठा के आप रख दोगे किसी भी समीकरण में, पहले में रखो या दूसरे में रखो। मान लो हमने पहले समीकरण में रखा, ठीक है, तो x का मान समीकरण एक में रखने पर, तो यहाँ पर समीकरण एक हमारे पास क्या है, x plus Y बराबर में छः और x का मान दो, इसको रख देते हैं भाई। रखने के लिए दूसरी स्लाइड पर आते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है x plus Y बराबर में छः था और x का मान हमारा आ रखा है कितना, दो, तो हमने लिखा यहाँ पर दो लिख दिया इसमें, ठीक है भाई, हमने दो लिख दिया है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं y का मान कितना आ गया, तो इधर जाएगा घट जाएगा और चार बच जाएगा, चार हो जाएगा। और हमारी जो संख्या थी, दो अंक वाली संख्या थी, वो क्या थी, तो हम लिखेंगे अब फाइनली पूछा क्या था इसने, पूछा था ऐसी संख्या कितनी होगी, कितनी होगी और कौन सी होगी, ठीक है। तो हम वही देख रहे हैं भाई दो अंकों वाली संख्या के बारे में। तो दो अंकों वाली संख्या अब क्या आई है, अंकों वाली संख्या क्या थी, तो ये था हमारे पास दस एक्स प्लस में वाई था भाई, यही थी तो दस दो अंक वाली संख्या जो हमने शुरू में ली है। यहाँ पे क्या है, दस एक्स प्लस में वाई, यही संख्या है, ठीक है भाई। अब यहाँ पर हम अगर लिखते हैं x का मान कितना है, तो x का मान है दो और y का मान कितना है तो चार है, तो हम इसको लिख सकते हैं चौबीस, ठीक है, ये हो जाएगा। और इसी अंक को अगर उल्टा पलटा जाए, उल्टा पलट दिया जाए, तब क्या होगा, तो तब इसमें क्या हो जाएगा, तो तब हम कह सकते हैं भाई, यहाँ पे या करके लिख देता हूँ, या हो जाएगा दो अंकों की संख्या दस वाई प्लस में एक्स भी हो सकता है, और यानी हो जाएगा दस गुने में चार प्लस दो यानी बयालीस, यानी इसके दो आंसर निकल गए हैं। मतलब ऐसी संख्या दो हो सकती है, एक चौबीस हो सकता है, एक बयालीस हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका आंसर यहाँ पर ख़त्म होता है। तो इसको नोट कर लीजिए और इसको भी नोट कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ आपको समझ में आ गया होगा कि दो अंकों वाली संख्या क्या होती है, ये चीज़ याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कई बार बनते हैं इसके पेपर में, क्वेश्चन कई बार बन जाते हैं, तो इसको याद रखना कि दस एक्स प्लस में वाई क्या होता है, ठीक है। चलो भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लो और उसके बाद फिर इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म। ओके, तो अगला क्वेश्चन हमारे पास है निम्नलिखित। अब देखो प्रश्नावली स्टार्ट हो गई यहाँ से, मतलब उदाहरण खत्म, अब आगे प्रश्नावली पे। अब प्रश्नावली देखते हैं इसके क्वेश्चंस कैसे कैसे हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है निम्नलिखित समीकरण के युग्म को विलोपन विधि तथा प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। मतलब दोनों विधियों से हल करना है, विलोपन से भी करना है, प्रतिस्थापन से भी करना है, और चेक करेंगे भाई दोनों में से आंसर अलग तो नहीं आ रहा, सेम आना चाहिए आंसर, ठीक है। चलो भाई कौन सी विधि अधिक उपयुक्त है, अब ये भी देखना है भाई कौन सी विधि जो है ज़्यादा आसान है, ठीक है, या फिर ज़्यादा सुटेबल है उसके लिए, वो चीज़ देखा जा रहा है। ओके, तो यहाँ पर इसमें हम हल करते हैं। तो पहले हम करते हैं विलोपन विधि। विलोपन विधि द्वारा ठीक है भाई, तो यहाँ हमारे पास समीकरण है x प्लस में y बराबर में पाँच और दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर में चार है, यही चीज़ है। इसको अगर मैं दो से गुना कर दूँ तो बराबर हो जाएगा x, हो जाएगा, तो हम कर देते हैं दो से गुना, और इसको एक से गुना करेंगे तो कितना आ रहा है ये, तो ये आ रहा है दो एक्स प्लस में दो वाई और बराबर में दस, ये आ गया। ठीक है, नीचे की बात करें तो ये कितना आ रहा है, दो एक्स माइनस में तीन वाई बराबर में चार। अब इन दोनों समीकरण को अगर घटाते हैं, पहले में से दूसरे को घटा देते हैं, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में क्या होगा, तो यहाँ हम कह सकते हैं, देखो मैं लिख ही देता हूँ, ये पहली समीकरण है, दूसरी समीकरण है, और पहले में से दूसरे को घटाया गया है। ठीक है, तो दो एक्स में से दो एक्स माइनस होगा, प्लस होगा और माइनस होगा, ये चीज़ होगा। यहाँ पर से ये कट गया और ये प्लस हो जाएगा जो पाँच वाई आएगा, और ये घट जाएगा तो छः आएगा, और यहाँ से हम देख सकते हैं क्या आ रहा है, यहीं पे लिख देते हैं, y का मान आ गया हमारे पास छः बटे में पाँच, छः बटे में पाँच आ गया। ठीक है, अब हम करेंगे y का मान किसमें रख दें, समीकरण एक में रख देते हैं। ठीक है, तो समीकरण एक में रख देते हैं, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, y का मान छः बटे पाँच है, उसको समीकरण एक में रख दिया गया है, तो यहाँ हम करेंगे x प्लस में छः बटे पाँच बराबर में पाँच, इसको उठा के इधर भेजेंगे तो x बराबर में पाँच माइनस छः बटे पाँच, पचम पच्चीस, पच्चीस में से छः गया उन्नीस बटे पाँच, ये x का मान आ गया। ठीक है, ये x का मान आ गया और ये y का मान आ गया, और ये विधि थी हमारी विलोपन विधि, इससे हमने इसको सॉल्व कर लिया। ओके, अब ये विलोपन विधि तो सॉल्व हो गया, अब हम करते हैं प्रतिस्थापन विधि, इससे कैसे सॉल्व होगा तो वो भी देख लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है, x प्लस वाई बराबर में पाँच है, x प्लस वाई बराबर में पाँच है, और दूसरा है तीन एक्स, सॉरी दो एक्स माइनस में तीन वाई, दो एक्स माइनस में तीन वाई बराबर में चार, ये ना, दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर में चार, डन। अब इसको करना है क्या, प्रतिस्थापन विधि से, तो हम इसको कर रहे हैं प्रतिस्थापन विधि से कर रहे हैं। ठीक है, प्रतिस्थापन विधि से कर रहे हैं। अब प्रतिस्थापन विधि के अंदर क्या होगा, तो भाई एक से x का मान निकाला जाता था और दूसरे में रख दिया जाता था, यही होता था। तो हमने इसको समीकरण एक लिया है, एक समीकरण दो लिया है, तो समीकरण एक से x का मान निकाला, पाँच माइनस में y आ गया। ठीक है, तब x का मान समीकरण दो में रखा गया, ठीक है भाई, x का मान क्या किया गया, समीकरण दो में रखा गया है। ओके चलो भाई समीकरण दो में रखते हैं x का मान, तो x का मान पाँच माइनस वाई, उसको उठा के यहाँ पर रखेंगे तो ये हो जाएगा दो पाँच माइनस में y माइनस में तीन वाई बराबर में चार आएगा। इस दो को अंदर गुना किया तो पाँच दूनी दस माइनस में दो वाई माइनस में तीन वाई बराबर में चार आ रहा है। ठीक है, माइनस दो वाई माइनस तीन वाई मिलके माइनस पाँच वाई हो जाएगा, तो इसको लिखेंगे माइनस में पाँच वाई, और इसको दस को उठा, दस को यहीं रहने देते हैं और बराबर में चार है। अब क्या करते हैं, पाँच वाई को उठा के इधर ले आते हैं, चार को इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, तो हम कह सकते हैं भाई दस माइनस में चार बराबर में पाँच वाई आ गया, ये छः बराबर में पाँच वाई आ गया, और वाई का मान कितना आ गया, छः बटे में पाँच आ गया, वाई का मान छः बटे पाँच आ गया। अब यही आया था आंसर पिछली बार भी हमारा, तो भाई y का मान छः बटे पाँच यही आ रखा था, इस बार भी हमारा वही आया है, y का मान छः बटे पाँच आ चुका है। ओके चलो भाई, अब इसके अंदर क्या है, y के मान को उठा के हम रखते हैं किसी भी समीकरण एक में, इन समीकरण एक में रख देंगे तो y का मान मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, इस y को हम रखते हैं तो x प्लस में छः बटे में पाँच और बराबर में पाँच आएगा। यहाँ से x का मान वही पाँच माइनस छः बटे पाँच, पचम पच्चीस में से छः गया उन्नीस बटे पाँच, यही सेम टू सेम आंसर है। मतलब हमने किया प्रतिस्थापन विधि से तो ये सॉल्यूशन, और हमने किया विलोपन विधि से तो ये सॉल्यूशन। डन, दोनों के दोनों आ चुके हैं, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये दोनों आंसर खत्म हो गए। अब मुद्दा ये है कि आपको बताना है कि दोनों में से आसान कौन सा लगा आपको, क्या ये आसान लगा कि आपको ये वाला आसान लगा, किसमें कम कैलकुलेशन थी, कौन जल्दी सॉल्व हो गया, ये वाली बात है। ठीक है, तो भाई मुझे तो विलोपन विधि ज़्यादा अच्छा लगा, बाकी आपको कौन सा अच्छा लगा इसको कमेंट करना जरूर, कमेंट करना ना भूलें। ठीक है, मतलब कमेंट करके आप बताइए भाई आपको कौन सा मेथड ज़्यादा अच्छा लगा, कौन सा सुटेबल ज़्यादा अच्छा लगा। ठीक है, चलो भाई देख लेना, तो कमेंट बिल्कुल कर देना जिससे हमें पता चले भाई आप लोग भी सुन रहे हो, समझ रहे हो और देख रहे हो और सोच सकते हो आप भी। ठीक है, चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म अगला क्वेश्चन हमारे पास है भाई तीन एक्स प्लस में चार वाई बराबर दस और दो एक्स माइनस दो वाई बराबर में दो, इसको भी दोनों मेथड से करना है। ठीक है, तो पहले हम क्या करते हैं विलोपन विधि से, ये है विलोपन विधि से कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर है तीन एक्स प्लस में चार वाई बराबर में दस है और यहाँ दो एक्स माइनस में दो वाई बराबर में दो है, ये चीज़ें कौन सा वाला बराबर किया जा सकता है, तो इसको बराबर करने के लिए इसको दो से इसको तीन से गुना करना पड़ेगा, यही करना पड़ेगा, नहीं तो तीन तो दो हो नहीं सकता। तो तीन को हम दो से करेंगे तो छः हो जाएगा, दो को तीन से करेंगे तो छः हो जाएगा, यानी हम क्या करेंगे इनको आपस में गुना कर देते हैं, यानी इधर दो से इधर तीन से करेंगे। तो अब हमारे पास जो आ गया तीन दूनी छः एक्स प्लस में आठ वाई बराबर में बीस, यहाँ से तीन से करेंगे तीन दूनी छः एक्स माइनस में छः वाई और बराबर में तीन दूनी छः, ये आ गया। अब ये समीकरण एक थी, ये समीकरण दो है, इन दोनों को माइनस करेंगे, समीकरण एक में से दो को माइनस कर देते हैं, ठीक है। माइनस करेंगे तभी तो छः एक्स कटेगा, तभी कटेगा। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं भाई छः एक्स से छः एक्स कट गया, ये माइनस वाला प्लस होगा तो आठ छः चौदह वाई हो गया, ये दोनों प्लस घटेगा तो भाई बीस में से छः गया, बीस में से छः गया कितना बचेगा, तो ये चौदह बच गया और वाई का मान आ गया एक, y का मान एक आ चुका है। डन, चलो भाई ठीक है, y का मान एक आ गया। इस y के एक मान को उठाकर किसी भी समीकरण में रख देंगे, तो किसमें रखते हैं भाई, तो y का मान, y का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, y का मान एक उठा के हमने यहाँ रख दिया तो तीन एक्स प्लस में चार गुने में एक बराबर में दस आएगा। अब यहाँ देख सकते हैं तीन एक्स है और चार एकम चार, चार को उठा के दस के उस तरफ भेज दिया गया तो दस माइनस में चार आ गया, यानी हम कह सकते हैं तीन एक्स बराबर में छः है और एक्स का मान दो आ गया। डन। तो यहाँ पर हमने एक्स भी निकाल लिया, वाई भी निकाल लिया, बहुत ईजी तरीके से, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो भाई इसकी इसी को अब करते हैं प्रतिस्थापन विधि से, प्रतिस्थापन विधि से करते हैं कैसे होगा। ओके, पिछले वाले में क्वेश्चन में था तो था भाई प्रतिस्थापन विधि भी ठीक था, उसमें भी हमने देखा भाई एक्स का मान बड़े आसानी से निकाल लिया था, लेकिन यहाँ पर एक्स का मान निकालो, देखो कैसा मान निकलेगा वो देख लेते हैं भाई। तो इसमें हम करते हैं तीन एक्स प्लस में चार वाई, तीन एक्स प्लस में चार वाई बराबर में बारह है और दो एक्स माइनस में दो वाई बराबर में दो है, बारह नहीं दस है ये, दो एक्स माइनस दो वाई बराबर में दो ही है, ठीक है। ये इसको करना है हमें प्रतिस्थापन विधि से, प्रतिस्थापन विधि से करना है, ठीक है। आप देखो इसके अंदर क्या है, पहले में से या दूसरे में से x का मान निकालते हैं और दूसरे में पुट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं मान लो पहले में से किसमें से निकालूं, सेकंड वाले क्वेश्चन में से निकालते हैं, इसमें से थोड़ा सा आसान लग रहा है मेरे को, थोड़ा अच्छा सजा हुआ अच्छा लग रहा है, दो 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 जैसा है, ठीक है। यहाँ से हम निकालेंगे समीकरण दो से, तो यहाँ हम देख सकते हैं दो एक्स, इसको उठा के उधर भेजेंगे तो दो प्लस में दो वाई आएगा, इस एक्स को यहाँ रखो, इस दो को नीचे ले आओ तो दो प्लस में दो वाई और बटे में दो आ रहा है, यही आ रहा है। क्या ऊपर दो कॉमन आ रहा है? तो हाँ आ रहा है कॉमन। तो अगर कॉमन लेते हैं तो कैसे आएगा, दो अगर कॉमन ले लोगे ऊपर में तो यहाँ दो ऐसे आ जाएगा, भाई इसमें से दो कॉमन लोगे तो ऐसे दो आएगा, ठीक है। इस दो से ये दो कट गया, यानी एक्स का मान कितना आ रहा है, एक प्लस में वाई आ रहा है, ठीक है। अब इस x के मान को उठा के समीकरण एक में रखा जाएगा, तो हम लिखते हैं भाई x का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, x का मान समीकरण एक में रख देते हैं, तो एक में रखेंगे तो कैसे रखाएगा, तो तीन x की जगह रखा क्या, एक प्लस में y प्लस में चार वाई बराबर में दस, इस तीन को अंदर गुना करेंगे तो तीन एकम तीन प्लस में तीन वाई प्लस में चार वाई बराबर में दस है, और इस तीन को उठा के दूसरी तरफ भेज देंगे तो तीन वाई और चार वाई मिलकर कितना हो रहा है, सात वाई हो रहा है, और तीन उधर जाके माइनस हो जाएगा, दस में से तीन यानी सात आ जाएगा वाई, और वाई का मान कितना आ गया, एक आ गया। क्या वाई का मान एक ही था पिछली बार भी? तो वाई का मान एक था, बिल्कुल y का मान एक था, इस बार भी y का मान एक ही आ गया। बड़ा भाई सिंपल सा, कोई दिक्कत नहीं, मतलब कि आ गया सेम टू सेम आ गया, इन दोनों मेथड ठीक है अपने, ठीक है। इस y को उठा के हम किसी भी समीकरण में रखते हैं, किसमें रखें तो हम रख देते हैं भाई पहले वाले समीकरण में रख देते हैं, ठीक है। तो y का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, y के मान को हम समीकरण एक में रख देते हैं तो क्या हो जाएगा, तीन एक्स है, ठीक है, प्लस में चार वाई, वाई कितना है तो y का मान हमारा एक आया था और बराबर में दस है। इस तीन एक्स को यहीं रखा, चार एकम चार और उसको उठा के दूसरी तरफ भेज देंगे तो दस माइनस में चार आ जाएगा। और यहाँ हम देख सकते हैं x का मान कितना आ गया, तो ये छः बटे में दो आ गया, ये कट दो नहीं तीन आ गया, ये तीन नीचे आएगा ना, तीन दूनी छः कट गया, यानी x का मान कितना आ गया, दो आ गया। तो यहाँ से हमने देखा x का मान दो आ गया, y का मान एक आ गया, और पिछली वाली विधि थी उसमें भी y का मान एक था और x का मान दो था, यानी दोनों में सेम आंसर आ गया। और अब आपको कमेंट करके बताना है कौन सा विधि इसके लिए सुटेबल था, ठीक है ना, कौन सा ज़्यादा आसान था इसके लिए, और इस चीज़ को आपको कमेंट करना है, ठीक है। चलो भाई आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। इसको मैं इरेज कर देता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना। हम्म। अगले की बात करें तो यहाँ भी हमारे पास है भाई तीन एक्स माइनस पाँच वाई, जो भी समीकरण आपको दे रखी है। अब इसको हमें हल करना है दोनों विधियों से। तो पहले हम करते हैं विलोपन विधि।
विलोपन विधि, ठीक है। ये हमारा क्या है, तीन एक्स माइनस में पाँच वाई माइनस चार बराबर में जीरो है, और इसमें क्या दे रखा है, नौ एक्स बराबर में, अब देखो क्या चीज़ है, ये समीकरण इधर तो सारा दे रखा है, इसमें एक्स इधर दे रखा है, सबको हम सिस्टमेटिक तरीके से रखते हैं। मतलब कैसे कि भाई एक्स वाई इधर और बाकी चीज़ें इक्वल के दूसरी तरफ, यानी इस माइनस चार को अगर उधर भेजता हूँ तो क्या होगा, प्लस चार हो जाएगा। मतलब मैं ऐसा लिख सकता हूँ इसको, पहले समीकरण को ऐसा लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, माइनस चार को उठा के दूसरी तरफ भेज दिया, प्लस चार हो गया। ओके, यहाँ की बात करें तो दो वाई को इधर घटाएंगे तो माइनस दो वाई हो जाएगा और बराबर में सात है। ये पहली समीकरण है और ये दूसरी समीकरण है, ठीक है। अब हम देखते हैं भाई कुछ माइनस करना है, माइनस कैसे करें, तो अगर मैं इस तीन को बराबर कर दूं तब जाके सेम हो जाएगा और माइनस कर पाओगे इसे, ठीक है। तो यहाँ पर तीन को किससे गुना करें, तो तीन से गुना करेंगे तभी तो नौ आएगा, तभी नौ आएगा। तो यहाँ हम क्या कर रहे हैं, इसको तीन से गुना कर रहे हैं, इसको एक से गुना कर रहे हैं। देख लो, ये पहला x को बराबर करो या y को बराबर करो, और x को हम कैसे बराबर कर रहे हैं, तो इसको तीन से गुना करके। आ रहा है समझ में? चलो भाई, इस तीन को जैसे मैंने गुना किया तो ये आ गया नौ एक्स माइनस में पंद्रह वाई बराबर में बारह। इस एक से गुना किया तो नौ एक्स माइनस दो वाई और बराबर में सात है, और यहाँ पर समीकरण एक में से दो को घटाया गया, ये जो एक था उसको दो में से घटा दिया गया, मतलब एक में से दो को घटाया गया। तो घटाओगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लिख सकते हैं भाई ये माइनस होगा, ये प्लस होगा और ये माइनस होगा, ये चीज़ होगा। अब यहाँ पर क्या है, नौ एक्स से नौ एक्स कट गया, पंद्रह माइनस पंद्रह प्लस दो, माइनस पंद्रह प्लस दो कितना होगा, तो भाई माइनस वाला बड़ा है आंसर माइनस में ही आएगा, तो माइनस तेरह आएगा, ठीक है। तो यहाँ लिख दिया हमने माइनस तेरह, ठीक है। यहाँ की बात करें तो बारह है, बारह में से सात गया, कितना बचा, तो बारह में से सात जाएगा तो सात पाँच बारह, पाँच बचेगा, ठीक है। और y का मान कितना आ गया है, तो ये आ रहा है पाँच बटे में माइनस तेरह आ गया, ठीक है, ये चीज़ आ गई। ओके भाई, अब क्या करते हैं, इस y के मान को उठा के किसी भी समीकरण में रख देते हैं, एक में या दो में। तो हम लिखेंगे भाई y का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, y का मान समीकरण एक में रखेंगे। एक समीकरण क्या है, तीन एक्स माइनस में पाँच वाई, वाई कितना है, पाँच बटे में तेरह माइनस का, तो पाँच बटे में तेरह माइनस का लिख दिया हमने, बराबर में कितना है, तो बराबर में है चार, ठीक है, ये चीज़ आ गया। अब इसमें हम देख सकते हैं भाई माइनस माइनस प्लस होगा, यानी हम लिख सकते हैं प्लस में पच्चीस बटे में तेरह लिखा जा सकता है, बराबर में चार है, इसको उठा के दूसरी तरफ भेज देंगे तो तीन एक्स बराबर में पच्चीस चार माइनस में पच्चीस बटे तेरह आएगा और ये तेरह चौके बावन आएगा और बावन में से पच्चीस गया, सत्ताईस बचेगा, ठीक है। तो ये बच गया हमारे पास सत्ताईस बटे में तेरह बराबर में तीन एक्स, ठीक है। एक्स का मान निकाला तो कितना आएगा, सत्ताईस बटे में तेरह और ये तीन नीचे आ जाएगा और ये तीन से ये कट जाएगा नौ पे और हमारा आंसर आ रहा है नौ बटे में तेरह, ठीक है। तो एक्स का मान आ रहा है नौ बटे में तेरह, ये आंसर आ गया, ठीक है। एक्स का मान फाइनली निकल गया नौ बटे में तेरह और वाई का मान निकल गया है पाँच बटे में माइनस तेरह, ठीक है, पाँच बटे में माइनस तेरह निकल गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ओके। तो अब इसको नोट कर सकते हो और उसके बाद हम इसको करते हैं प्रतिस्थापन विधि से, ठीक है। चलो भाई करते हैं। तीन एक्स माइनस में पाँच वाई, तीन एक्स माइनस में पाँच वाई बराबर में चार है और दूसरा है नौ एक्स माइनस में दो वाई बराबर में सात है और इसको हम कर रहे हैं प्रतिस्थापन विधि से, ठीक है, प्रतिस्थापन विधि से करते हैं, ओके। चलो भाई ठीक है, यहाँ से हम प्रतिस्थापन विधि से करने का मतलब पहले में से x निकालेंगे, दूसरे में उसको डाल देंगे, यही करना था। तो हम क्या करते हैं, समीकरण एक लिखा और दो लिखा, तो हमने किया समीकरण एक से, यहाँ से हमने निकाला तीन एक्स बराबर में इसको उधर भेज देंगे तो चार प्लस में पाँच वाई आ जाएगा और x का मान कितना आ गया, चार प्लस में पाँच वाई और बटे में तीन आ गया, ये इतना बड़ा सा x का मान आ गया, ठीक है। इसको उठा कर किस में डालना है, समीकरण दो में डाल देते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे x का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है भाई, x का मान क्या है हमारे पास, तो ये है, तो इसको यहाँ पर रखेंगे तो नौ और x की जगह आएगा चार प्लस में पाँच वाई बटे में तीन, ये आ गया, माइनस में दो गुने में y, y तो नहीं पता, y तो निकालना ही है, तो y को रहने देते हैं और बराबर में सात है, ये आ गया, ठीक है। अब इस तीन से नौ कट रहा है तो तीन तिया नौ काट दिया हमने और इस तीन को अंदर गुना कर देंगे और गुना करते यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है, तो तीन चौक बारह, तीन पच्चे पंद्रह वाई माइनस दो वाई बराबर में सात, ये चीज़ हमारे पास है, ठीक है ना। तीन चौक बारह और तीन पच्चे पंद्रह ऐसे ही होगा और माइनस दो वाई है और माइनस सात बराबर में सात लिखा है, ठीक है। अब इसमें हम देख सकते हैं भाई बारह को उठा के उस साइड भेज देते हैं तो कितना हो जाएगा, और पंद्रह में से तीन दो गया तेरह बचा तेरह वाई बराबर में सात माइनस में बारह और ये हो जाएगा माइनस पाँच और ये तेरह वाई आ रहा है और यहाँ से वाई का मान आ गया माइनस पाँच बटे में तेरह आ गया, ठीक है, वाई का मान आ गया माइनस पाँच बटे में तेरह। क्या यही आंसर था? तो यही, अब बोलोगे सर नीचे माइनस है उसमें ऊपर माइनस है, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस नीचे हो चाहे ऊपर हो, पूरी संख्या माइनस में होगी। ओके, तो दोनों के दोनों सेम है, ये भी सेम है और वो भी सेम है, ठीक है। तो यहाँ भी y का मान निकल चुका है। इस y के मान को उठा के किसी भी समीकरण में रख देंगे तो y का मान मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, y का मान समीकरण एक में रखेंगे तो तीन एक्स आ रहा है माइनस में पाँच गुने में माइनस पाँच बटे में तेरह बराबर में चार आ रहा है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो तीन एक्स पच्चीस बटे में तेरह, प्लस का पच्चीस बटे तेरह है वो उधर जाके घट जाएगा, तो ये हो जाएगा चार माइनस में पच्चीस बटे में तेरह, ठीक है। अब ये क्या होगा, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह चौके बावन हो जाएगा, ठीक है। अब बावन में से पच्चीस गया तो सत्ताईस बचेगा, तो ये सत्ताईस बटे में तेरह और x का मान निकालोगे तो तीन नीचे आके भाग में आ जाएगा और तीन से सत्ताईस कट गया, तीन नीम सत्ताईस, यानी आ गया नौ बटे में तेरह, और यहाँ पर भी x का मान कितना आ गया है, नौ बटे में तेरह। इसमें भी आप कमेंट करोगे कौन सा रूल आपको पसंद आया, प्रतिस्थापन विधि अच्छा लगा या फिर आपको विलोपन विधि ठीक लगी, ठीक है। सबके अलग अलग कमेंट चाहिए, सबके अलग अलग कमेंट। ओके, चलो इसका भी नोट कर लो और इसको भी नोट कर लो, फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। हम्म ओके, अगला क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है, ये x बटे दो, दो वाई बटे तीन बराबर में माइनस एक और x minus में y बटे तीन बराबर में तीन। अब ऐसे समीकरण दे रखी है, अब इसको सॉल्व करना है। तो पहले इसको क्या करते हैं, थोड़ा ढंग का समीकरण बना लेते हैं इसे, ठीक है, फिर उसके बाद हम अपनाएंगे जो भी रूल अपनाना होगा। इसमें क्या है, x बटे में दो प्लस में दो वाई बटे में तीन माइनस में एक है, इसका एलसीएम ले ले तो छः आएगा, तीन इधर गुना होगा तीन एक्स, दो इधर गुना होगा चार वाई और बराबर में माइनस एक है, इसको उठा के इधर भेज देंगे तो तीन एक्स प्लस में चार वाई बराबर में माइनस छः, ये पहले समीकरण बन गई, ठीक है, ये पहली बन गई। दूसरे की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, x minus में y बटे में तीन है बराबर में तीन है, इस तीन को इधर गुना किया तो तीन एक्स माइनस में y बटे में तीन बराबर में तीन है, इस तीन को उठा के इधर गुना कर देंगे, तीन एक्स माइनस में वाई और तीन तीन नौ आ गया, ये दूसरा आ गया, ठीक है। पहला क्या है, तीन एक्स प्लस वाई बराबर में माइनस छः और फिर तीन एक्स माइनस वाई बराबर में नौ, ये दो समीकरण आ गए, ठीक है भाई। अब इसको हम हल करते हैं भाई। अब हल किससे करेंगे, पहले हम लेते हैं विलोपन विधि, विलोपन विधि, ठीक है भाई। अब यहाँ पे क्या करते हैं भाई, किसी में से दोनों को साथ में लिख देता हूँ मैं, तीन एक्स तीन एक्स प्लस में चार वाई माइनस छः बराबर में माइनस छः है और तीन एक्स माइनस वाई बराबर में नौ है, ये चीज़ आ गया। अब इसमें कुछ बराबर है तो हाँ भाई पहली चीज़ तो बराबर दिख रही है, तो कोई गुना भाग करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो हम इस पहले वाली चीज़ को कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले में से दूसरे समीकरण को घटाया गया, यानी पहले में से दूसरे समीकरण को घटाया गया, ठीक है। दूसरे को घटाने का मतलब क्या है, तीन एक्स में से तीन एक्स माइनस प्लस माइनस होगा, भाई इसमें से ये माइनस होगा, ये माइनस वाला प्लस जाएगा तो ये आपस में प्लस जाएगा और माइनस छः माइनस नाइन होगा, ठीक है। अब हम देख पा रहे हैं ये तो कट गया और ये आ जाएगा पाँच वाई, ये आ गया माइनस छः और माइनस नौ मतलब माइनस पंद्रह आ गया। और यहाँ से देख पा रहे हैं y का मान आ गया माइनस पंद्रह बटे में पाँच और जो कट गया और तीन बचा माइनस का, ठीक है, यानी y का मान माइनस तीन आ गया, ठीक है, y का मान माइनस तीन आ चुका है। डन, चलो भाई ठीक है। अब इसके बाद y का मान जो माइनस तीन आ गया इसको उठा के हम रखेंगे किसी भी समीकरण में, एक में रखो चाहे दो में रखो, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे y का मान मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, y का मान समीकरण एक में रखा गया है तो y का मान माइनस तीन है, उसको उठा के हम यहाँ रख देते हैं, तो ये आ जाएगा तीन एक्स प्लस में चार गुने में माइनस तीन बराबर में माइनस छः, ये आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, चार तिया बारह माइनस बारह हो जाएगा, उधर जाके प्लस हो जाएगा, यानी हम इसमें कह सकते हैं तीन एक्स ये माइनस बारह है, उधर जाके प्लस बारह हो जाएगा, तो हम इसको प्लस बारह लिख लेते हैं। अब x का मान कितना आ रहा है, तो छः बटे में तीन आ रहा है और तीन से छः कटेगा दो आ जाएगा, x का मान दो आ गया, ठीक है, x का मान दो आ गया, y का मान माइनस तीन हो गया और यहाँ पर ये आंसर खत्म होता है, ठीक है, लेकिन विलोपन विधि से खत्म होता है। ओके, अब हम करेंगे इसी क्वेश्चन को प्रतिस्थापन विधि से कि भाई प्रतिस्थापन विधि से कैसे होगा, सब कुछ ठीक है ना, यहाँ पे चार तिया बारह बिल्कुल सही गया था, माइनस छः बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, चलो भाई इसको करते हैं प्रतिस्थापन विधि से। हम्म प्रतिस्थापन और विधि, भाई प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करेंगे इसको, ठीक है भाई, देख लेते हैं। अब इसमें क्या है, पहली समीकरण क्या है हमारे पास, तो है हमारे पास तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर में माइनस छः, तो तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर में माइनस छः, और दूसरी विधि दे रखी है आपके पास तीन एक्स माइनस में वाई बराबर नौ, तीन एक्स माइनस वाई बराबर में नौ, ये चीज़ हो जाएगा।
तीन एक्स प्लस चार वाई माइनस छः, तीन एक्स माइनस वाई बराबर नौ, बिल्कुल ठीक है। अब इसको क्या करना है, प्रतिस्थापन विधि, मतलब पहले में से एक्स या वाई निकाला या दूसरे में से निकाला और पहले में पुट कर दिया, ठीक है। चलो वही करते हैं। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं भाई इसमें से निकालना ज़्यादा आसान है, थ्री एक्स माइनस वाई यही था ना, थ्री एक्स माइनस वाई बिल्कुल ठीक है। यहाँ से वाई का मान निकाल लेते हैं, तो इसको उधर भेजा, नौ को इधर भेज देंगे, तो तीन एक्स इस नौ को इधर भेजा, माइनस नाइन बराबर में वाई हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब हमने क्या किया, चलो इसको लिख लेते हैं पहले ढंग से। पहला समीकरण है, दूसरा समीकरण, तो हम लिखेंगे समीकरण समीकरण दो से, ठीक है। यहाँ से हम देखें तो तीन एक्स है, इस वाई को उधर लेके जाते हैं तो क्या हो जाएगा, नौ को इधर लाएंगे तो माइनस नाइन बराबर में वाई, भाई वाई का मान निकल चुका है, भाई दूसरे समीकरण से हमने वाई का मान निकाल लिया है। इस वाई के मान को उठाकर हम पहले समीकरण में रख देते हैं, डन। चलो भाई ठीक है, तो वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, जैसा कि आप लोगों को बताया था कि जिस समीकरण से हमने निकाला है, जिसे दूसरे से निकाला तो दूसरे में नहीं रखना, आपको पहले में रखना है, याद रखेगा, ठीक है। वाई का मान उठा के हम यहाँ रखते हैं तो यह आएगा तीन एक्स प्लस में चार और वाई की जगह आ जाएगा तीन एक्स माइनस में नौ बराबर में माइनस छः, ठीक है, ये चीज़ आ गया, डन। अब हम क्या करते हैं, चार को अंदर गुना कर देते हैं, चार को अंदर गुना करोगे तो क्या आएगा, तीन एक्स है प्लस में चार तिया बारह एक्स है माइनस में नौ चौक छत्तीस है बराबर में माइनस छः, ठीक है, ये चीज़ होना चाहिए। अब बारह और तीन कितना होता है, पंद्रह, तो यहाँ पर लिखा हमने पंद्रह, पंद्रह एक्स। अब ये माइनस छत्तीस उधर जाके प्लस छत्तीस हो जाएगा, ठीक है भाई, छत्तीस माइनस छः तो ये पंद्रह एक्स आ जाएगा बराबर में तीस आ जाएगा और एक्स का मान जो आ जाएगा वो तीस बटे में पंद्रह आ जाएगा, ठीक है। अब पंद्रह दूनी तीस आ गया, डन, पंद्रह दूनी तीस कट गया, तो यहाँ से एक्स का मान कितना आ गया, एक्स का मान दो आ गया, ठीक है, एक्स का मान दो आ चुका है। अब इस एक्स के मान दो को उठाकर हम पहले चेक कर लेते हैं, भाई एक्स का मान दो पीछे था तो भाई एक्स का मान दो, बिल्कुल सही, एक्स का मान दो ही था, ठीक है। अब इसमें भी देखते हैं भाई एक्स का मान दो है तो इसको अगर रखेंगे तो वाई का मान क्या होगा, तो एक्स का मान समीकरण दो में रख देते हैं, एक्स का मान समीकरण दो में भी क्या इसमें रख देते हैं, ये तीसरे समीकरण में, ठीक है, इसमें रख देंगे तो डायरेक्टली निकल जाएगा। तो एक्स का मान समीकरण, बाकी आप किसी भी समीकरण में रख दो आंसर तो आना ही आना है, ठीक है, आपकी मर्जी। वैसे ये छोटा लग रहा था इसलिए मैंने इसमें रख दिया, ठीक है। एक्स का मान समीकरण तीन में रखने पर तो यहाँ से हम देख पा रहे हैं y, ये क्या है, y बराबर में तीन एक्स माइनस नौ है, मतलब तीन और x का मान दो हो गया और माइनस में नौ हो गया, तो तीन दूनी छः, छः माइनस में नौ और y का मान आ गया है माइनस तीन। Y का मान क्या आ गया, माइनस तीन आ गया, ठीक है। Y का मान माइनस तीन, x का मान दो, ये दोनों चीज़ें हो गई हैं। अब इसको आप नोट कर सकते हैं और हम भी चेक कर ले भाई, ये भी माइनस तीन बिल्कुल ठीक है, दोनों चीज़ें ठीक आ रही हैं। और फिर से कहूँगा इस क्वेश्चन में भी आपको कमेंट करना होगा कि आपको कौन सा मेथड ज़्यादा अच्छा लगा, विलोपन विधि या फिर प्रतिस्थापन विधि। ओके, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, और हम आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, तो अब आए हैं अच्छे अच्छे वाले क्वेश्चन जो कि पेपर में कंफर्म पूछे जाते हैं, ठीक है ना, ये कहते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले कहा जाए तो उसमें ही उसी वाले के क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण के युग्म बनाइए, मतलब यहाँ पर एक स्टेटमेंट दे रखी है, बस लिखित रूप में है, इसको क्या करना है, हमें समीकरण बनाना है, ठीक है। तो क्या कहा है इसमें, रैखिक समीकरण का युग्म बनाइए और उनके हल यदि उनका अस्तित्व हो तो, यानी अगर हल निकलता हो तो, ठीक है, तो उसका हल विलोपन विधि से ज्ञात कीजिए, ठीक है, विलोपन विधि से ज्ञात करना है। ओके, चलो भाई कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब इसने कहा यदि अंश में एक जोड़ें तो जोड़ दें तथा हर में एक घटा दें तो भिन्न एक में बदल जाती है। यानी हम कहें कि भाई माना मैंने भिन्न जो है, माना भिन्न जो है है एक्स बटे में वाई है, ये आपको भिन्न दे रखा है, ठीक है। अब प्रश्न के अनुसार क्या है, अंश, अंश क्या होता है, ऊपर वाला अंश होता है, नीचे वाला हर होता है, यही चीज होती है। अंश में एक जोड़ेंगे और हर में एक घटा दें तो भिन्न एक बदल जाएगा। यानी कह रहा है कि x में अगर एक जोड़ दें और y में एक घटा दें तो ये आंसर एक बन जाएगा, ये कहना चाह रहा है, ठीक है। इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो ये इस साइड जाएगा तो हो जाएगा x प्लस में एक बराबर में y माइनस में एक, ये हो गया। इस y को उठा के इधर ले आएंगे तो हो जाएगा x माइनस में y, और इस एक को उधर ले आएंगे तो माइनस में दो हो जाएगा। ये समीकरण पहली बन गई, ठीक है, ये समीकरण पहली बन गई जो कि यहाँ पर थी, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग बन चुकी है। अब उसके बाद कहता है यदि हर में एक जोड़ दें, यानी अब कंडीशन दूसरी क्या है, x बटे वाई है, इसमें कहा है यदि हर में एक जोड़ दें, ठीक है, और बाकी कहीं नहीं जोड़ा है, यदि हर में एक जोड़ दें, ठीक है, तो यह एक बटे दो हो जाता है, यानी ये कितना हो जाएगा, एक बटे दो हो जाएगा। अब यहाँ से भी समीकरण बनाते हैं तो कितना हो जाएगा, इधर से दो गुना हुआ तो दो एक्स हो गया, इधर से इधर गुना हुआ तो y प्लस में एक हो गया, ठीक है, अब इस y को उठा के इधर ले आते हैं तो दो एक्स माइनस वाई बराबर में एक आ गया, ये समीकरण दूसरी हो गई है, दो समीकरण हमारी हो चुकी है। डन। अब क्या करते हैं, एक समीकरण ये है, एक समीकरण दो है, अब इनको हल करेंगे विलोपन विधि से। तो हमने क्या किया, इन दोनों समीकरण को एक साथ लिख दिया, तो x माइनस वाई बराबर में माइनस दो है और दूसरा है दो एक्स माइनस वाई बराबर में एक है, ये आ गया। क्या कोई चीज़ सेम है जो कट जाए? तो हाँ सेम है, माइनस वाई है, है चलो भाई ठीक है। तो हम क्या करते हैं, समीकरण एक में से दो को घटाएंगे, ठीक है, एक में से दो को हम घटा रहे हैं। अब घटाने का मतलब क्या है कि ये प्लस का है तो माइनस आएगा, माइनस का है प्लस होगा, प्लस है तो माइनस होगा, यही होगा। x में से माइनस दो, x माइनस टू मतलब वन माइनस टू कितना होगा, माइनस वन होगा। तो हम इसमें से इसको घटाएंगे तो ये माइनस एक्स बचेगा। अब ये माइनस वाई प्लस वाई ये तो कट के जीरो हो जाएगा, तो ये कट गया, ठीक है। यहाँ पर क्या है, माइनस टू माइनस वन मतलब माइनस तीन हो गया, यानी माइनस से माइनस कैंसिल होगा तो एक्स का मान तीन हो जाएगा, एक्स का मान तीन हो चुका है, ठीक है। चलो भाई एक्स का मान तीन हो गया। इस एक्स के मान तीन को उठाकर हम किसी भी समीकरण में रख देंगे, वाई भी आ जाएगा। तो हम लिखते हैं भाई एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, x का मान तीन है, उसको मैंने समीकरण एक में रख दिया। एक में क्या है, तो ये x माइनस वाई है, मतलब तीन माइनस में y बराबर में माइनस दो है। इस y को उधर भेजा तो तीन माइनस दो को इधर भेजा प्लस दो, ये हो जाएगा, यानी y का मान कितना आ गया पाँच। यानी हम देख पा रहे हैं x तीन है और y पाँच है। अब कहा जाए भाई क्या बोला है, वह भिन्न क्या है, तो भिन्न क्या था, x बटे में y था, तो भिन्न भिन्न क्या आएगा, तो हम कहेंगे तब जो भिन्न है यही हमारे पास है, भिन्न जो होगा वो x बटे में y होगा, और x कितना है तीन और y कितना है पाँच, यानी आंसर आ रहा है x बटे में y मतलब तीन बटे में पाँच, ये आंसर आ गया इसका, ठीक है, डन। चलो भाई इसको नोट कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर एक बार और बताना चाहूँगा, भिन्न याद रखना x बटे y की फॉर्म में लिखना है। और जय देखो क्या कर, क्वेश्चन में ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता, आपको जस्ट क्वेश्चन पढ़ना है कि भाई कह क्या रहा है। इसने देखो क्वेश्चन में आसान क्या है, कहा इसने अंश में एक जोड़ दो, हर में एक जोड़ दो, भाई जोड़ दिया हमने। अब फिर क्या आ रहा है, तो भिन्न एक में बदल जा रहा है तो एक लिख दिया हमने, यहाँ समीकरण बन गई। उसके बाद उसके बाद क्या रहेगा, यदि हर में एक जोड़ना है, सिर्फ हर में एक जोड़ा, तो भिन्न क्या हो रहा है, एक बटे दो हो जाता है, एक बटे दो कर दिया, और वहाँ से हमने समीकरण बना दिया, और दोनों समीकरण को विलोपन विधि से सॉल्व किया, आंसर हमारे सामने है। ओके चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी। अब ये बात कर रहा है पाँच वर्ष पूर्व की, पहले की। तो भाई पहले तो हम क्या करते हैं, एक्स और वाई मान लेते हैं, फिर इनके पुराने ज़माने की बात करेंगे, ठीक है। तो माना नूरी की आयु, नूरी की वर्तमान आयु, भाई अभी की आयु बोलेंगे ना, पाँच साल पुरानी थोड़ी बोलेंगे, वर्तमान आयु एक्स है, ठीक है। और नूरी के साथ कौन थी भाई, नूरी और सोनू है, सोनू है, इनकी वर्तमान आयु ये कितनी है, तो इसकी आयु कितनी दे रखी है भाई, एक्स है, तो इसको हमने वाई मान लिया, क्या दिक्कत है, चलो भाई वाई मान लिया। अब इसमें क्वेश्चन जो कह रहा था, क्या कह रहा है, पाँच वर्ष पूर्व की बात कर रहा है, तो पाँच वर्ष पूर्व क्या होगा, एक्स कितने साल की होगी, माइनस पाँच, और जो वाई होगा वो वो भी माइनस पाँच। भाई अभी अगर मैं पच्चीस साल का हूँ या आप कितने, आप जैसे पंद्रह साल के हो अभी, ठीक है, तो पाँच वर्ष कितने पहले क्या होगा, तो भाई पाँच कम हो जाएगा, पच्चीस में से पाँच कम होगा तो बीस आ जाएगा, बीस आ जाएगा, <laughs> पच्चीस में से पाँच कम होगा दस आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही होता है भाई। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि भाई पाँच वर्ष को हम कम कर रहे हैं, ठीक है। अब कोई भी उनकी आयु थी उसमें से पाँच वर्ष हम कम कर देंगे, तो एक्स में से पाँच गया और वाई में से पाँच गया, ये कंडीशन मैंने लिख दी कि भाई पाँच वर्ष पुरानी बात हो रही है, तो पुरानी बात का मतलब हमने माइनस पाँच कर दिया, ठीक है। चलो भाई अब इसमें क्या है, पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु के तीन गुनी थी। नूरी कौन है, ये है, सोनू की आयु क्या है, ये है, तो नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी, यानी बराबर में करके तीन गुना कर दूं मैं, तीन से गुना कर दूं, ये बन गई हमारी पहली समीकरण। अब इसको लिखेंगे ढंग से लिखें तो क्या होगा, x माइनस में पाँच बराबर में तीन वाई माइनस में पंद्रह, ये हो जाएगा। इसको उठा के इधर भेजते हैं तो क्या हो जाएगा, x माइनस में तीन वाई और इस माइनस पाँच को उधर भेजेंगे तो प्लस पाँच माइनस में पंद्रह आ जाएगा, और यहाँ से हम कह सकते हैं x माइनस में तीन वाई बराबर में माइनस दस आ गया। ये बन गई पहली समीकरण, ठीक है, ये पहली समीकरण बन चुकी है। चलो भाई अब उसके बाद सेकंड की बात करते हैं। सेकंड क्या है, दस वर्ष पश्चात, मतलब अभी से दस वर्ष बाद की बात हो रही है, यानी फिर से मैंने x लिखा और y लिखा, और दस वर्ष पश्चात मतलब प्लस में दस लिखा और प्लस में दस लिखा, ठीक है, ये मुद्दा हमने लिख लिया भाई, दस वर्ष पश्चात बाद की बात है तो ऐसे दस लिखा, ठीक है। अब इसने कहा है दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु, मतलब एक्स वाला जो है नूरी की आयु सोनू की आयु का की दो गुनी हो जाती है, मतलब अब जब मैं बराबर लिख रहा हूँ तो ये दो गुना हो रहा है, ठीक है, ये दो गुना हो जा रहा है, ओके। चलो भाई ठीक है, नूरी और सोनू की आयु कितनी होगी, मतलब एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है, तो हम पहले इसका समीकरण निकालते हैं।
ये आ रहा है दो वाई प्लस में बीस आ गया, ठीक है। इसको इधर भेजते हैं, x माइनस में दो वाई, इस दस को उधर भेज देंगे तो बीस माइनस में दस आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आ रहा है हमारे पास x माइनस में दो वाई बराबर में दस आ गया और ये आ गया दूसरी समीकरण, ठीक है। ये पहली समीकरण आ गई, दूसरी समीकरण आ गई और दोनों को हल करेंगे तब आके हमारा आंसर आएगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, दोनों समीकरण को एक साथ लिख लेते हैं। तो क्या आएगा हमारे पास, यहाँ पर दस बचा था और यहाँ पर माइनस दस था, ठीक है। X माइनस तीन वाई बराबर में माइनस दस और x माइनस दो वाई बराबर में दस। ये चीज़ दो समीकरण थी, एक समीकरण ये है, एक समीकरण ये है। अब फिर से वही कर रहे हैं, पहले समीकरण में से दूसरे समीकरण को हमने माइनस किया है, ठीक है। तो पहला समीकरण में से दूसरे समीकरण को हमने माइनस कर दिया। माइनस करते ही क्या कुछ कट रहा है भाई, कटने मतलब हम माइनस क्यों कर रहे हैं डायरेक्टली, क्योंकि कोई चीज़ हमें बराबर दिख गई है। क्या बराबर दिख गया है, एक्स बराबर है, एक्स बराबर है तो हम डायरेक्टली काट सकते हैं इसको। तो यहाँ पर हमने माइनस किया तो ये माइनस होगा, ये प्लस होगा और ये माइनस होगा। यहाँ से ये कट गया और ये हो जाएगा हमारे पास कितना, माइनस तीन प्लस में दो मतलब माइनस वाई बचा, और ये माइनस दस माइनस दस कितना होगा, माइनस बीस हो जाएगा। और यहाँ से हम कह सकते हैं वाई का मान बीस आ गया, ठीक है। Y का मान बीस हो गया क्योंकि माइनस से माइनस कट चुका है, यानी y कौन थे, y कौन था, सोनू। सोनू की आयु बीस वर्ष आ चुकी है, ठीक है। अब इस बीस को उठा के किसी भी समीकरण में डाल देंगे, एक में डालो चाहे दो में डालो, किसी में डाल देते हैं। तो y का मान बीस है, उसको हम समीकरण एक में डाल देते हैं। तो y का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है भाई, y का मान को, y के मान को क्या करें, समीकरण एक में रख रहे हैं, ओके। तो y का मान हमारा क्या है, तो y का मान बीस है, उसको उठा के हमने यहाँ रखा, तो x माइनस में तीन गुने में बीस और बराबर में माइनस दस है, ये था हमारे पास बीस बराबर में माइनस दस है, बिल्कुल ठीक है। अब हम कह सकते हैं इसमें ये आ जाएगा साठ माइनस का उधर जाके प्लस साठ हो जाएगा, साठ माइनस में दस है, यानी x का मान कितना आ गया, पचास आ गया, ठीक है। यानी यहाँ हम कह रहे हैं भाई नूरी जो है वो पचास वर्ष की है और जो सोनू है वो बीस वर्ष का है, ठीक है। ये चीज़ हमारे पास आ गया आंसर। भाई नूरी की वर्तमान आयु कितनी है, पचास है, और सोनू की वर्तमान आयु बीस वर्ष है, ओके। तो यही चीज़ हम लास्ट में लाइन में लिख देते हैं कि भाई नूरी हम्म, नूरी की वर्तमान आयु कितनी है, पचास वर्ष है, ठीक है। और वही बात करें सोनू जो है, की वर्तमान आयु 20 वर्ष है। ठीक है, चलो इसको नोट कर लो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका स्क्रीनशॉट और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम इरेज कर देते हैं इसको। हम्म हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ लिखा भाई दो अंकों की संख्या, वही वाली बात आ गई। एग्जाम्पल हमने किया था दो अंकों वाली संख्या, मतलब इससे हमारे माइंड में आता है दस एक्स प्लस में वाई, ये दो अंकों वाली संख्या है। ठीक है, चलो भाई दो अंकों की संख्या के अंकों का योग, अंक कौन कौन से हैं, तो अंक बात करें जैसे कि पच्चीस लिखा हुआ है यहाँ पे, तो ये दो एक, ये पहला अंक है, ये दूसरा अंक है। ठीक है, ये पहला अंक है, ये दूसरा अंक है। तो इसने कहा है अंक, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग जो है वो नौ है, यानी एक एक्स होता है और एक वाई होता है, यही होता है। और दोनों अंकों का योग, यानी मैं इसके हल में लिखूं तो कैसे आएगा भाई, पहला अंक एक्स है और दूसरा अंक वाई है और दोनों का योग नौ दे रखा है। ठीक है, इस तरह से हो गया। इस संख्या का, इस संख्या का नौ गुना, ये संख्या दस एक्स प्लस वाई थी, ये संख्या थी दो अंक वाली, इस संख्या का नौ गुना, यानी कि मैं बात करूं दस एक्स प्लस में वाई, इस संख्या का नौ गुना जो है, इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या के दो गुना के बराबर है। मतलब इस संख्या को पलटा जाए, पलटने का मतलब क्या होता है, दस वाई प्लस में एक्स होता है, यही होता है। ठीक है, पच्चीस का उल्टा क्या होता है, बावन होता है, भाई एक्स वाई बन जाता है, वाई एक्स बन जाता है, यही होता है। तो यहाँ हम कह रहे हैं भाई इसको पलटा पलटते ही कितना आ गया है हमारे पास, दो गुना आ गया, ये आ गया। ठीक है, अब यहाँ से भी समीकरण बना देते हैं। यहाँ समीकरण बनाएंगे तो क्या आएगा, नौ नब्बे एक्स आएगा प्लस में नौ वाई बराबर में बीस वाई प्लस में दो एक्स, ये आ गया। इस बीस वाई की नौ वाई को उठा के इधर लेके जाएंगे तो ये बचेगा ग्यारह वाई, दो एक्स को उठा के इधर लेके जाएंगे तो ये बचेगा अट्ठासी एक्स बचेगा। ये होगा भाई, एक्स वाला एक्स से घटेगा और वाई वाला वाई से ही घटेगा, ऐसे ही होता है। ठीक है, अब हम देख सकते हैं ग्यारह अट्ठे अट्ठासी कट गया। ठीक है, यानी अब हम देख पा रहे हैं y बराबर में आठ एक्स, या फिर y को मैं इधर लाऊं तो आठ एक्स माइनस वाई बराबर में ज़ीरो, ये दूसरी समीकरण हो गई और ये पहली समीकरण हो गई। ठीक है, दो समीकरण हमारे सामने आ चुका है। अब इन दोनों समीकरण को हम करेंगे विलोपन विधि से सॉल्व। तो इसमें कुछ बराबर दिख रहा है तो y और माइनस वाई है, मतलब दोनों समीकरण को जोड़ा जाए तो मा, मामला बन सकता है। ठीक है, तो यानी मैंने क्या किया, x प्लस में y बराबर में नौ है और दूसरा है आठ एक्स माइनस में y बराबर में ज़ीरो है। ठीक है, तो पहले समीकरण में दूसरे समीकरण को जोड़ दिया गया। ठीक है, दोनों को जोड़ेंगे तो फिर यहाँ पर y तो कट रहा है, y कट रहा है ना, तो हम इसको काट देते हैं। Y और y जुड़ जाएगा तो मतलब ये कट गया, y में से माइनस वाई जुड़ा कट गया, ये आएगा नौ एक्स और इक्वल टू में कितना आ जाएगा तो नौ आ जाएगा, क्योंकि नौ और जीरो जुड़ा तो नौ ही आ गया। ठीक है, चलो भाई अब यहाँ से x का मान निकालेंगे कितना आ रहा है, तो x का मान नौ से नौ कट गया, नौ से कम नौ कट गया और x का मान एक आ गया। चलो भाई बहुत बढ़िया, x का मान एक आ गया। अब x के मान एक को उठाकर हम किसी समीकरण में रख देते हैं, किसमें रखें, समीकरण दो में रख देते हैं। तो भाई x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है भाई, x के मान को हम समीकरण दो में रखेंगे तो x का मान एक है, उसको उठा के यहाँ रखा तो कितना आ गया, तो भाई आठ गुने में एक माइनस वाई बराबर में जीरो। अब यहाँ से y को भेजेंगे उस साइड तो ये हो जाएगा प्लस का y और यहाँ बचेगा सिर्फ आठ, यानी y का मान आ गया आठ। ठीक है, y का मान आठ आ चुका है। ठीक है भाई, अब x एक है y आठ है, तो हमें क्या करनी है, वह संख्या ज्ञात करनी है। और वो संख्या क्या थी हमारी, हमने लिया था x plus में y, तो वहाँ यहाँ पर हम क्या करेंगे कि वह संख्या, वह वह दो अंकों की संख्या, ठीक है भाई, वह जो दो अंकों की संख्या है उसे क्या कहा जा रहा है, तो वो हमारे पास ही दस एक्स प्लस में वाई थी, तो हम इसको लिख देते हैं, ये था दस एक्स प्लस में वाई था, और हम देख पा रहे हैं दस तो दस है और x का मान क्या आ रहा है, तो x का मान आ रहा है एक और y का मान है आठ, x का मान एक है y का मान आठ है, तो ये आ गया अट्ठारह। ठीक है, तो दो अंक वाली संख्या कितनी आ गई, अट्ठारह आ गई। डन। चलो भाई, अब इसी में क्या है, इसी अंक को उल्टा पलट के भी लिखा जा सकता है, हम इसको y प्लस में दस एक्स भी लिख सकते थे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हमें दे रखा है, आ, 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 नहीं उल्टा नहीं लिखा जा सकता क्योंकि रिलेशन हमने यही वाला लिया था, रिलेशन हमने यही वाला लिया था भाई, जो संख्या हमने दस एक्स प्लस वाई ली थी उसको पलटने के बाद तो संख्या बदल जाती, तो यहाँ पर हम यही लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर हमारा कितना आ गया, अट्ठारह आ गया। ओके, तो ये अठारह हमारा आंसर है, तो आप इसको नोट कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और यहाँ पर ये क्वेश्चन खत्म होता है। तो मैं बता दूं ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी आए, दो अंकों वाली संख्या पूछ लेते हैं, टेस्ट वगैरह में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, तो ये इस इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस तो कर लेना है, जो लास्ट में तीन चार पाँच क्वेश्चन बता रहा हूँ इनकी प्रैक्टिस तो बिल्कुल धमाकेदार तरीके से करना है। ठीक है, क्योंकि ये वाले क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके। ओके, चलो भाई इसको मैं इरेज करता हूँ, आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है, मीना दो हज़ार निकालने के लिए बैंक गई, मतलब दो हज़ार रुपये निकालने के लिए वो बैंक गई मीना। ठीक है, उसने खजांची से, मतलब जो कैशियर था उससे पचास रुपये के और सौ रुपये के नोट देने के लिए कहा और खजांची ने वही दिए उसे। ठीक है, मीना ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए, मीना को, को टोटल पच्चीस नोट दिए गए। ठीक है, ज्ञात कीजिए कि उस उनसे मैं क्या लिखा है कि उसने पचास और सौ रुपये के कितने कितने नोट प्राप्त किए थे। ठीक है, चलो भाई हम इसमें आते हैं हल में। माना रुपए पचास के के नोट की संख्या, पचास रुपए के नोटों की संख्या कितनी है, तो इसको अगर मैंने मान लिया x, ठीक है। अब कहा जाए भाई सौ रुपए के नोटों की संख्या, इसको हमने y मान लिया, ठीक है भाई। और हमें पता है टोटल नोट कितने हैं, पच्चीस नोट है, यानी हम कह सकते हैं x प्लस में y पच्चीस है। ये तो हो गई पहली समीकरण कि भाई कुल संख्या पच्चीस है ना, पाँच को लिख दिया है, हम्म x प्लस वाई कितना हो गया, पच्चीस हो गया। तो यानी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि भाई कुल नोटों की संख्या पच्चीस थी और x प्लस वाई होगा, कुछ पचास के थे कुछ सौ के थे, यही चीज़ है। चलो भाई ठीक है। उसके बाद इसमें कहा गया है क्या चीज़ कि भाई दो हज़ार रुपये टोटल थे। दो हज़ार का मतलब क्या है कि पचास रुपये के एक्स नोट लिए गए और सौ रुपये के वाई नोट लिए गए हैं, ठीक है। और उसके बाद टोटल मिलके आ रहा है दो हज़ार रुपये आ रहे हैं, यही हो रहा है भाई, ठीक है। अगर भाई पचास रुपये का नोट है, एक नोट है तो पचास रुपये, दस नोट है तो कितना हो गया, तो दस गुने में पचास आएगा जो कि पाँच सौ हो जाएगा, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर हो रहा है, एक्स नोट है, एक्स नोटों की संख्या और पचास रुपये के हिसाब से तो भाई गुना हो गया, वाई वाई नोटों की संख्या सौ का और उसको सौ से गुना कर दिया और कुल पैसा कितना आ रहा है दो हज़ार, तो यही इसका यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। ये समीकरण यहाँ पर ये बन रही है। अब यहाँ से कुछ कॉमन लेके कट रहा है तो हम उस काट लेते हैं जिससे कि छोटी हो जाएगी इक्वेशन। तो हम देख पा रहे हैं इसमें से पचास कॉमन आ रहा है, तो पचास अगर मैं कॉमन ले लूँ तो ये आ रहा है एक्स प्लस में दो वाई बराबर में दो हज़ार आ रहा है। इस पचास को नीचे भाग में लाया जा सकता है, मतलब एक्स प्लस में दो वाई बराबर में दो हज़ार बटे में पचास है। जीरो से जीरो कैंसिल और पाँच से इसको काटा, पाँच चौक बीस, चालीस आ जाएगा। यानी हम यहाँ पर कह सकते हैं कि भाई क्या आ रहा है, एक्स प्लस में दो वाई बराबर में चालीस आ रहा है और ये आ गया समीकरण दूसरा, ठीक है। ये है समीकरण पहला, वो है समीकरण दूसरा, दो चीज़ आगे। चलो भाई ठीक है। अब हम क्या करते हैं, दोनों समीकरण को सॉल्व करते हैं। तो इसमें कुछ बराबर है, एक्स प्लस वाई पच्चीस है और एक्स प्लस दो वाई चालीस है, एक्स तो बराबर आ रहा है, एक्स बराबर है तो एक्स बराबर है तो फिर हम तो सीधे करते हैं, समीकरण एक में से दो को घटा देते हैं, तो एक्स प्लस में वाई बराबर में पच्चीस है और एक्स प्लस में दो वाई बराबर में चालीस है। ये दो समीकरण है, इसको घटाएंगे तो माइनस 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 होगा, ऐसे होगा। अब यहाँ हम देख पा रहे हैं एक्स से कट गया, वाई में से दो वाई गया तो माइनस वाई बचा, पच्चीस में से चालीस गया तो माइनस पंद्रह बचा, और यहाँ से हम देख पा रहे हैं वाई का मान पंद्रह आ गया, आ गया वाई पंद्रह, ठीक है। चलो भाई अब इस वाई को उठा के, यानी हम देख पा रहे हैं भाई वाई कितने हैं, वाई क्या था, तो सौ रुपये के नोट, सौ रुपये के नोट पंद्रह है, टोटल नोट कितने थे पच्चीस, भाई सौ रुपये वाले पंद्रह है तो भाई दस नोट पचास के होंगे, यही होगा। तो इसको भी निकाल लेते हैं भाई, निकालना तो पड़ेगा ही। वाई के मान को समीकरण एक में रख देते हैं, वाई का मान समीकरण एक में रखने पर ठीक है भाई, y का मान समीकरण एक में रखा गया तो y का मान पंद्रह है, पंद्रह को उठा के हमने यहाँ पे रखा, कहाँ गया ये इसमें रख देते हैं, तो हो जाएगा हमारे पास x प्लस में पंद्रह बराबर में पच्चीस, और यहाँ से आ रहा है x का मान दस। यानी अब हम कह सकते हैं क्या कि पचास के नोटों की संख्या दस है और सौ के नोटों की संख्या पंद्रह है। भाई पचास के नोटों की संख्या दस मतलब पाँच सौ रुपये हो गया, और पंद्रह नोट जो हैं सौ सौ के मतलब पंद्रह सौ रुपये हो गए, पंद्रह सौ और पाँच सौ मिलकर दो हज़ार आ रहे हैं ना, मतलब हमारा आंसर ठीक जा रहा है। चलो भाई ठीक है, तो इसमें स्टेटमेंट के थ्रू लिख देंगे पूरा कि तब रुपये पचास के नोट की संख्या, पचास रुपये के नोटों की संख्या कितनी आ रही है, तो पचास रुपये के नोटों की संख्या आ रही है दस, ठीक है, तो हमने लिख दिया दस, ठीक है। अब यहाँ पर रुपये सौ रुपये थे, उसके नोटों की संख्या कितनी आएगी, तो सौ रुपये के नोटों की संख्या कितनी है, पंद्रह है, और यही इसका आंसर है। इसको नोट कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। ये क्वेश्चन हो गया है कंप्लीट। ओके चलो भाई, उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ठीक है भाई, इसको इरेज किया हमने, इसको भी, हाँ जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, तो इसमें लिखा है भाई किराए पर पुस्तक देने वाले किसी पुस्तकालय का प्रथम तीन, अब देखो क्या चीज़ है, कुछ लाइब्रेरी होती है जहाँ पर हम बुक्स जो होते हैं रेंट पे लेते हैं, किराए पे लेते हैं, ठीक है। अब उसमें किस तरीके से होता है, तो यहाँ पर देखिए भाई, पुस्तक देने वाले पुस्तकालय का प्रथम तीन दिनों का एक नियत किराया है, मतलब अगर आप पहले बुक लेके आते हो वहाँ से, तीन दिन अगर आप रखते हो अपने पास तो एक फिक्स चार्ज है तीन तीन दिन का, ठीक है, कि भाई इतना ही चार्ज लगेगा। उसके बाद इसने कहा है तथा उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है, मतलब उसके बाद जितने दिन भी होगा ना हर दिन का एक अलग किराया लगेगा, भाई पाँच रुपये के हिसाब से, छः रुपये के हिसाब से वैसे लगेगा, ठीक है, वो किराया लगेगा। अब इसने कहा है सरिता ने सात दिन के लिए एक पुस्तक रखने के लिए सत्ताईस रुपये अदा किए। सरिता थी वो गई है और किताब को उसने सात दिन रखा, उसने सत्ताईस रुपये किए, ठीक है। उसके बाद क्या है, सूसी, जबकि सूसी जो है ने एक पुस्तक पाँच दिनों तक रखने पर इक्कीस रुपये दिए, ठीक है ना। तो भाई उसने क्या किया, एक पुस्तक को पाँच दिन रखा है, पुस्तक को पाँच दिन रखा है और उसने उसके लिए कितने रुपए दिए हैं, इक्कीस रुपये दिए हैं, ठीक है भाई। अब इसने कहा है नियत किराया तथा प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया ज्ञात करना है, यानी जो फिक्स चार्ज तीन दिन का था वो कितना होगा और उसके बाद जो पर डे का चार्ज था वो कितना होगा, ये हमें निकालना है, ठीक है। तो हम इसमें पहले लिख लेते हैं हल में कि भाई माना तीन दिन का तीन दिन का नियत किराया भाई तीन दिन है उसका नियत किराया वो कितना दे रखा है, वो दे दिया है भाई तीन दिन का नियत किराया, भाई मैंने मान लिया है, यहाँ पे मानने वाली बात है, तीन दिन का नियत किराया मतलब जो फिक्स चार्ज था उसको हमने मान लिया है एक्स रुपये, ठीक है भाई, रुपीज़ एक्स मान लिया है। उसके बाद क्या है, प्रति दिन मतलब पर डे का जो है का किराया जो है इसको मान लिया हमने रुपीज़ वाई, ये मान लिया, ठीक है। अब इसने कहा था क्या कि भाई सरिता ने सात दिन के लिए लिया किताब, अब सात दिन में तीन दिन तो फिक्स वाले में चला गया, बचे कितने, चार दिन बचे, यही हुआ ना भाई, तीन दिन फिक्स में चला गया, यानी ये तीन दिन के लिए तो एक्स रुपये उसने अदा किए, एक्स रुपये अदा किए, और बचे चार दिन, चार दिन में वाई रुपये के हिसाब से चलती है, मतलब कि ये होगा बराबर में सत्ताईस आ रहा है, ये होगा, ठीक है ना। चार दिन उसने वाई रुपये के हिसाब से पेमेंट करी है और तीन दिन का फिक्स चार्ज एक्स रुपये लग गया था उसका, ठीक है भाई। जबकि जो सुशी थी उसने क्या किया है, पुस्तकालय से पाँच दिन तक के लिए, पाँच दिन रखा है, पाँच दिन के लिए मैं तीन दिन का तो एक्स रुपये लगा और बचा कितना, दो दिन बचे, और दो दिन उसने वाई रुपये के हिसाब से दिए हैं पेमेंट, और ये आ गया इक्कीस रुपये। आगे दो समीकरण हमारे पास, ठीक है। अब याद रखना फिक्स चार्ज कितना, मतलब नियत किराया जो तीन दिन का था और बाकी जो चार दिन थे उसी का हमने वाई रुपये के हिसाब से लगा दिया, ठीक है। और इसमें भी क्या है, तीन दिन का पाँच दिन के लिए इसने किराए पे लिया बुक, तो तीन दिन एक्स के लिए हो गया और दो दिन के लिए वाई के हिसाब से चला। अब इन दोनों समीकरण को हल करेंगे तो इसमें देख रहे हो एक्स सेम है, एक्स सेम है, तो भाई पहले में से दूसरे को घटा देते हैं बस। तो हम यहाँ पर लिखते हैं समीकरण एक में से दूसरे को घटाया गया है, तो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस में चार वाई बराबर में सत्ताईस और एक्स प्लस में दो वाई बराबर में इक्कीस। इसको हमने घटाया तो ये माइनस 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 होगा और ये कट जाएगा। चार में से दो गया तो दो वाई और सत्ताईस में से इक्कीस गया तो छः आ जाएगा, और वाई का मान क्या है तो दो से छः कटेगा और कितना, दो तिया छः हो रहा है तो तीन आ गया, वाई का मान तीन हो गया। यानी हम कह सकते हैं जो पर डे का चार्ज था, हर एक दिन जो बढ़ रहा था उसका चार्ज था वो कितना रुपये, तीन रुपये था, ठीक है ना। यानी हर एक दिन जितना भी आप लेट करोगे पर डे का तीन रुपये के हिसाब से उस पर चार्ज लगता जाएगा, ठीक है। ओके, तो ये y आ गया तीन। अब उसके बाद हमें निकालना x, तो इस y को उठा के किसी भी समीकरण में रख देंगे तो y का मान समीकरण दो में रख देते हैं। Y का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है भाई, y के मान को समीकरण दो में रखा गया तो y का मान तीन था, तीन को हमने इसमें दो में रख दिया है तो हो जाएगा x प्लस में दो गुने में तीन बराबर में इक्कीस है। अब ये तीन दूनी छः है, छः को उठा के दूसरी साइड लेके जाएंगे तो x का मान कितना हो जाएगा, इक्कीस माइनस में छः हो जाएगा, जो कि कितना आ रहा है पंद्रह, x का मान पंद्रह आ गया।
यानी जो फिक्स चार्ज था तीन दिन का पंद्रह रुपये है, यानी आप एक दिन के लिए लो तब भी पंद्रह रुपये देने पड़ेंगे, दो दिन के लिए पंद्रह रुपये, तीन दिन के लिए पंद्रह रुपये। चौथे दिन आया तो पंद्रह के साथ प्लस में तीन रुपये और अट्ठारह रुपये देने पड़ेंगे, और पाँचवें दिन आया तो तीन रुपये और अठारह तीन इक्कीस, जो कि इसने पेमेंट की थी, ठीक है। तो ये यहाँ पर एक्स और वाई आया है, ओके। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं भाई नियत किराया कितना है, नियत किराया ये है रुपीज़ पंद्रह, और उसके बाद प्रतिदिन किराया, दिन का किराया ये कितना है, तो तीन रुपये के हिसाब से, ओके। तीन रुपये प्रतिदिन का किराया चल रहा है, ये रहा भाई तीन रुपये प्रतिदिन का किराया चल रहा है, हाँ, और एक्स का मान कितना पता चल रहा है, ओके। चलो भाई इसको नोट कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और फिर यहाँ पर आते हैं हम नेक्स्ट पे, नेक्स्ट बचा है क्या कुछ नहीं, यहाँ पर ख़त्म हो गया। तो यहाँ पर ये एक्सरसाइज होती है ख़त्म, ठीक है। तो यहाँ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि हमने विलोपन विधि, विलोपन विधि के आधार पर ये एक्सरसाइज को, ये प्रश्नावली को हमने पूरा पूरा कर दिया है कंप्लीट। तो सबसे पहले हमने इसमें आज क्या पढ़ा कि विलोपन विधि थी क्या, उसको कैसे सॉल्व किया जाता था, और उसके आधार पर इसके एनसीईआरटी के उदाहरण कंप्लीट किए और प्रश्नावली भी कंप्लीट कर लिया, यानी पूरा पैकेज खत्म ये वाला कि भाई इसका विलोपन विधि, अगर आपने ये Video देखा है तो विलोपन विधि में आप हो गए हैं एक्सपर्ट, ठीक है। और इसमें बिल्कुल एक्सपर्ट होने के लिए, गलतियां खत्म करने के लिए आपको करनी पड़ेगी, फिर मैं वही कहूँगा आपको करना पड़ेगा इसकी प्रैक्टिस। अगर आप पेन कॉपी उठा के इसकी प्रैक्टिस कर लेते हो तो चीज़ें बिल्कुल आसान हो जाएगी और गलतियाँ आपकी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो आपको इसको करना ही करना है, कॉपी में, कॉपी में पेन से आपको करना ही पड़ेगा। आपने Video देखी, बहुत अच्छी बात है, अभी आपके समझ में भी सब चीज़ आ गई होगी, ठीक है, लेकिन उसके बाद ये भूल भी जाओगे जब तक आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे। तो प्रैक्टिस करना अनिवार्य है, ठीक है। चलो भाई, बाकी आप लोगों को पता ही है मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट Video कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और आप लोगों की सुविधाओं के लिए मैग्नेट ब्रेन ने लॉन्च किया है मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट, जो कि है W W W dot magnet brains dot com. अब इस वेबसाइट में फ़ायदा क्या है, ठीक है। अच्छा, वेबसाइट के साथ साथ ये एप्लीकेशन भी अवेलेबल है आपके मोबाइल पे, यानी आपने एंड्रॉयड मोबाइल है उस पर एप्लीकेशन, मैग्नेट ब्रेन का एप्लीकेशन भी अवेलेबल है, और वहाँ से भी आप इस सेम चीज़ को देख सकते हो। अब बोलोगे सर इसका फ़ायदा क्या है, तो फ़ायदा ये है कि यहाँ पर आपको मिलने वाला है जितने भी Video लेक्चर्स हैं वो बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से, बिल्कुल अरेंज फॉर्म में है, यानी आपको कहीं कुछ ढूंढने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल आसान तरीके से यहाँ आ सकते हो और अपनी पूरी क्लास को कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। और वो कैसे, तो यहाँ देखिए, यहाँ पर देखेंगे आप इंग्लिश मीडियम का सेक्शन अलग है, हिंदी मीडियम अलग है, spoken English, N T S C, olympiad, U P board, सबका अलग अलग सेक्शन है, ठीक है। आप जैसे कि हिंदी मीडियम में है तो आप हिंदी मीडियम पर क्लिक कीजिएगा। आप जैसे दसवीं कक्षा में दसवीं कक्षा पर क्लिक किया और क्लिक करते ही आप देखोगे यहाँ पर जितने भी टीचर्स हैं जो दसवीं कक्षा को पढ़ा रहे हैं वो आपके सामने विजिबल है, ठीक है। अब आपको किसी भी विषय में कोई भी दिक्कत होती है तो आप उस विषय के विषय के जो आपके टीचर हैं उनके सामने वॉच नाउ पे क्लिक करोगे और उसकी वीडियो लेक्चर देख सकते हो। जैसे कि मान लो आपको मैथ्स में कोई प्रॉब्लम होती है तो मेरे सामने यहाँ वॉच नाउ है, वॉच नाउ पे जैसे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा जहाँ पर आप देख पाओगे भाई हमने टॉपिक के कौन कौन से कवर करवा रखे हैं। तो यहाँ देखो पाठ्यक्रम का परिचय, वास्तविक संख्या और बहुत से टॉपिक्स हमने कवर करवा रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको किसी भी वीडियो में कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी पुरानी वीडियो आपको देखनी है जो कि छूट गई थी आपसे, या एग्ज़ाम टाइम आ गया वन शॉट वीडियो देखना है, या फिर कोई भी टॉपिक याद नहीं आ रहा है, टॉपिक समझना ज़रूरी था उसको देखना है, तो आप यहाँ पर बहुत आसानी से देखते हो। इसमें कोई भी चैप्टर है, जैसे द्विघातीय समीकरण है, उसको क्लिक किया, क्लिक करते ही अंदर उसके कंसेप्ट वीडियो होगी, उसके एन सॉल्यूशन होगा। तो इसमें कोई भी चीज़ होती है उस पर आप क्लिक कीजिए करोगे और क्लिक करते इस तरह से वीडियो प्ले हो जाएगी और इसको बड़े आसानी से आप देख पाओगे, समझ पाओगे, ठीक है। तो इसमें कोई दुविधा वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप बड़े आसान आसानी से आराम से इन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हो। ओके, चलो भाई, और बाकी आप लोगों को पता ही है Magnet Brains ने हिंदी मीडियम में भी कोर्सेज लॉन्च कर दिए हैं। छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के complete video course free of cost आपको मिलने वाले हैं, और जैसे कि आप इसका फ़ायदा भी उठा रहे हो। तो इन चीज़ों को आप अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में और कोई भी जान पहचान में है, ठीक है, जो छठी से बारहवीं कक्षा में पढ़ते हैं उनको ये चीज़ सजेस्ट कर सकते हो, जिससे उनको भी फ़ायदा मिले। आपको तो फ़ायदा मिल रहा है, उनको भी फ़ायदा मिले तो बहुत अच्छी बात होगी। ओके, तो इसी के साथ आपको कहना चाहता हूँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.